Hello students, myself R D Sekhon, team physics CLC Sikar. JEE Main 2019 और 20 के Rotational Motion के क्वेश्चंस आज हम लोग डिस्कस करेंगे इसमें, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि एक एल शेप्ड ऑब्जेक्ट है made of thin rods of uniform mass density and is suspended with a string as shown in the figure. If AB equals to BC, then the angle made by AB with downward vertical is. तो बेटा जी इसको देखो, हमें ये दे रखा है कि जो रॉड है इसको यहाँ वर्टिकली सस्पेंड किया हुआ है। तो सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि कोई भी एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट है इक्विलिब्रियम पर है, इक्विलिब्रियम पर है तो नेट फोर्स और नेट टॉर्क जीरो होना चाहिए इस पर। फोर्सेस कौन कौन से आएंगे, एक पूरे सिस्टम का ग्रेविटेशनल फोर्स और दूसरा स्ट्रिंग का टेंशन, ठीक है। mg जो है वो वर्टिकली डाउनवर्ड लगना है और टेंशन उसको बैलेंस कर देगी, नेट फोर्स तो जीरो हो गया, नेट टॉर्क को भी जीरो होना पड़ेगा। तो इस पॉइंट ऑफ सस्पेंशन के अबाउट हम बात करते हैं बेटू। इस पॉइंट ऑफ सस्पेंशन पे देखें तो टेंशन का तो टॉर्क वैसे ही जीरो हो जाना है, ग्रेविटेशनल फोर्स का भी टॉर्क जीरो होना चाहिए। और ऐसा कब पॉसिबल होगा, जब mg जो है वो इसी वर्टिकल लाइन पर एक्ट करेगा, या जो भी इसका टोटल मास हो जाएगा सिस्टम का, उसका जो वेट है वो कुछ ऐसे एक्ट करना चाहिए ताकि ये इसी सेम वर्टिकल लाइन पर हो जाए और उसका जो नेट टॉर्क है वो क्या हो जाए, जीरो हो जाए। तो एक पॉइंट तो आपको ये याद रखना है। अब दूसरी बात है कि इसका सेंटर ऑफ मास है कहां पर। एक्चुअली ये जो एल शेप्ड रॉड है इसका सेंटर ऑफ मास कहां पर है, इसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए ऐसा है कि कोई एक एल शेप्ड ऑब्जेक्ट है और हमें चाहिए इसका सेंटर ऑफ मास। तो अप्रोच क्या रहती है इसको सॉल्व करने की, ये एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट, इसका सेंटर ऑफ मास अलग से देख लें हम, ये जो रॉड है इसके सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट्स अलग से देख लें। सपोज ये पॉइंट ओरिजिन है, मास m और लेंथ l है दोनों रॉड्स की, तो इसके जो कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे ये होगा L by two comma zero और ये हो जाएगा zero comma L by two. यही तो बात हुई। तो हमें इस एल शेप्ड ऑब्जेक्ट का जो सेंटर ऑफ मास का कोऑर्डिनेट है वो पता चलेगा m one x one plus m two x two, इसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है अपॉन टोटल मास, तो ये आ जाएगा L by four. Similarly y centre of mass भी कितना आ जाएगा, वाई सेंटर ऑफ मास भी आएगा एल बाई फोर। यानी कि इस एल शेप्ड ऑब्जेक्ट का जो सेंटर ऑफ मास होगा वो यहां कहीं होगा L by four comma L by four पर। तो ये बात समझ में आई आपको। अब यहां देखिए ऐसा हो रखा था कि ये जो एल शेप्ड रॉड है इसको हैंग किया हुआ है कुछ इस तरीके से, और हम बोल रहे हैं कि इसका सेंटर ऑफ मास यहां होना चाहिए। सेंटर ऑफ मास के बारे में ये पॉइंट हमें क्लियर होता है कि इस एज से ये सेंटर ऑफ मास का डिस्टेंस होगा L by four और ये भी हो जाएगा एल बाय फोर, कोई डाउट ही नहीं है इसमें तो, ठीक है। और क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि ये जो थीटा है वर्टिकल के साथ ये कितना बनेगा, तो वर्टिकल के साथ ये वाला एंगल थीटा चाहिए। देखो बेटू ट्रायंगल ए बी सी की बात कर लो, इस ट्रायंगल ए बी सी में अगर टेन थीटा हम लिखें तो टेन थीटा कितना आ जाएगा, ये वाला परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर तो आ जाएगा एल बाय फोर, और ये वाली जो लेंथ है ये एल है, उसमें से एल बाय फोर ये गया तो लेंथ ए बी कितनी आ जाएगी, three L by four. Clear. तो देखिए टेन थीटा की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी वन बाय थ्री। तो ऑप्शंस अगर चेक करें तो इसका फोर्थ ऑप्शन जो है वो मैच करेगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक रॉड है जिसकी लेंथ 50 सेंटीमीटर है and is pivoted at one end. It is raised such that it makes an angle of 30 degree from the horizontal as shown and released from the rest. इस रॉड को यहां पर ऐसे हिंज किया हुआ है और इस पोजीशन से रिलीज किया। जैसे ही हम यहां से रिलीज करेंगे तो ये इस तरह से मूव करना शुरू करेगी नीचे की तरफ। क्लियर। एंगुलर स्पीड पूछ रहा है जब ये हॉरिजॉन्टल से पास करेगी यहां से, इस इंस्टेंट पर इसकी एंगुलर स्पीड आएगी। तो बेटू हमें ये पता है कि इस एक्सिस के अबाउट फिक्स है, जैसे ही हम रिलीज करेंगे तो mg का टॉर्क आएगा जो इसको रोटेट करवा रहे हैं, और उसी mg के वर्क डन की बात करें जो पोटेंशियल एनर्जी के लॉस के इक्वल भी हो जाएगा, वो सारा का सारा कहां जा रहा है, गेन इन काइनेटिक एनर्जी के इक्वल हो जाएगा। अब एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट है तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कैसे लिखते हैं, उसके लिए हमें सेंटर ऑफ मास की बातचीत करनी पड़ती है इस एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट के। सेंटर ऑफ मास कहां पर होगा, इसके मिड पॉइंट पर। रॉड की लेंथ है एल, तो ये लेंथ कितनी हो जाएगी, एल बाई टू। तो देखो बेटा जी, सेंटर ऑफ मास अभी यहां पर है, थोड़ी देर के बाद ये यहां पहुंचेगा, वर्टिकली कितना नीचे गया, ये जो सेंटर ऑफ मास है इसका वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा एल बाई टू का साइन थर्टी। बातचीत समझ में आई आपको? तो ये जो हाइट एच, ये जो सेंटर ऑफ मास नीचे जा रहा है वो हो जाएगा एल बाई फोर। फिर जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का लॉस है वो कहां गया, काइनेटिक एनर्जी में गेन। और रॉड जब फिक्स्ड एक्सिस के अबाउट रोटेट करती है तो काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी इसकी half I omega square. Rod है एंड पर ये हिंज्ड है तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा M L square by three. तो देखिए इक्वेशन कैसे लिखेंगे हम, इक्वेशन लिखेंगे M G H loss in potential energy equals to gain in kinetic energy. तो ये आ जाएगा M L square by three into omega square. Clear. तो इसको सॉल्व कर लेते हैं एक बार। देखिए एच की वैल्यू यहां पुट कर लें तो ये आएगा M G L by four equals to Half M L square by three into omega square. हाँ जी, तो एक तो एम कैंसिल आउट हो जाएगा, एक एल कैंसिल आउट हो जाएगा, एक ये टू पर जाएगा, तो हमारे पास ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी square root of three G by two L. Clear? अब देखिए सिचुएशन उसने दे रखी है कि थीटा थर्टी डिग्री से, चलो वो तो हो गया, आ, इसकी लेंथ फिफ्टी सेंटीमीटर दे रखी है और जी की वैल्यू को टेन लेना है, तो लेंथ फिफ्टी सेंटीमीटर है और जी टेन है, तो ओमेगा यहां से हमें पता चलेगा three into ten over two into fifty centimetre है, तो मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी square root of thirty radian per second. Clear? तो सेकंड ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट मैच हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि a homogeneous cylinder cylindrical roller of radius r and mass m is pulled on a cricket pitch by a horizontal force. Assuming rolling without slipping, angular acceleration of the cylinder. तो देखिए जो रोलर है बेसिकली सिलेंड्रिकल शेप का दिया हुआ है, कुछ ऐसा होगा ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो, और इसको खींचना है, और खींचना भी कैसे है, हॉरिजॉन्टल फोर्स अप्लाई करके। क्लियर? तो यहां से जब इसको हम खींच रहे हैं तो ये रोल करते हुए आगे की तरफ बढ़ रहा है। इसको थोड़ा साइड व्यू देखें तो ये सिलेंडर हो जाएगा और हमने एक हॉरिजॉन्टल फोर्स इस पर F अप्लाई किया हुआ है जिससे ये आगे की तरफ जा रहा है। ठीक है जी। तो अब देखो अगर हम मोशन की बात करें, जैसा कि इसने दिया हुआ है कि प्योर रोलिंग हो रही है विदाउट स्लिपिंग, तो ये फोर्स सिर्फ लगता और फ्रिक्शन ना होता तो ट्रांसलेशन मोशन करता, रोलिंग नहीं होती। यहाँ रफ सरफेस है, फ्रिक्शन लगेगा और कुछ इस तरह से लगना चाहिए कि इसकी प्योर रोलिंग करवा रहा है। तो ऑब्वियसली अगर बिना फ्रिक्शन के देखें तो आगे की तरफ स्लाइड होता, अब फ्रिक्शन है तो वो पीछे की तरफ एक्ट करेगा। मान लेते हैं कि फ्रिक्शन जो लग रहा है वो F है। ट्रांसलेशन मोशन में देखा जाए तो centre of mass A acceleration से मूव कर रहा है। Rotational Motion की बात करें तो इसके पास एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा है और प्योर रोलिंग हो रही है तो हम लिखेंगे A equals to R alpha होगा। क्लियर ये बात? अब देखिए ट्रांसलेशन मोशन की इक्वेशन कैसे लिखें, तो टुवर्ड्स राइट अगर पॉजिटिव मानते हैं तो नेट फोर्स कितना आ जाएगा, F माइनस एफ किसके इक्वल होगा, mass into acceleration. Rotation motion की इक्वेशन लिखनी है तो उसमें देखिए कोई भी ऑब्जेक्ट फ्री टू रोटेट होती है तो सेंटर ऑफ मास से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट रोटेट करती है, ये हमें पता है। क्लियर? अब देखिए जो mg लग रहा है, जो नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है ग्राउंड से, और ये फोर्स लग रहा है, इन तीनों की लाइन ऑफ एक्शन इसी एक्सिस से पास कर रही है, तो उन तीनों का टॉर्क क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। टॉर्क सिर्फ इस फ्रिक्शन का बचेगा। तो इस एक्सिस के अबाउट फ्रिक्शन इसको क्लॉकवाइज रोटेट करवा रहा है। मैं उस टॉर्क की बात करूं तो टॉर्क आ जाएगा F इंटू आर, और किसके इक्वल होना चाहिए, इस सिलेंडर का moment of inertia into alpha, I alpha के इक्वल। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया देखिए सॉलिड सिलेंडर है तो इस एक्सिस के अबाउट इसका moment of inertia M R square by two हो जाएगा। तो this is M R square by two into alpha, और अल्फा को क्या लिख दें हम, ए बाय are. तो देखिए एक तो ये आर स्क्वायर वाली टर्म कैंसिल आउट हो जाएगी, यहां बचेगा एम ए बाई टू, ये एफ और माइनस एफ, अगर दोनों इक्वेशन को ऐड करते हैं तो फ्रिक्शन तो एलिमिनेट हो जाएगा, M A plus M A by two ये हो जाएगा three M A by two. तो यहां से पुत्र हमें एक्सेलरेशन पता चल जाएगा कितना, two F by three M, और एंगुलर एक्सेलरेशन पूछा जा रहा है तो वो हो जाएगा ए बाई are, तो this is equals to two F by three M R, two F by three M R. तो थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट मैच करेगा। क्लियर? चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला हुआ है to mop clean a floor a cleaning machine presses a circular mop of radius r vertically down with a force F and rotates it with constant angular speed about its axis. If the force F is distributed uniformly over the mop and if coefficient of friction between the mop and floor is mu, then torque applied by the machine on the mop is. देखो एक बढ़िया सा क्वेश्चन है ये। सबसे पहले तो इस मॉप क्लीनर की बात करें तो होता ये है कि जैसे इसमें एक यहाँ एक रॉड लगी होती है और यहाँ सर्कुलर डिस्क इसमें लगी होती है, ठीक है, यहाँ कुछ ऐसे इसमें ब्रिसल्स और वो रहेंगे। अब होता यह है कि इस रॉड को हम यहाँ से प्रेस करते हैं, जब इस रॉड पर ये फोर्स एफ अप्लाई करते हैं तो ये देखा जाता है कि ये जो डिस्क है ये रोटेट होती है। जैसे हम इसको प्रेस करेंगे ये डिस्क जो है ये रोटेट होती है, और बस उसी रोटेशन की बात कर रहा है कि हमने एफ फोर्स लगाया और ये देखा कि ये कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रही है। एक्चुअली इस फोर्स की वजह से एक टॉर्क जनरेट हो रहा है जो इस डिस्क को रोटेट करवा रहा है। बेटू इसका टॉप व्यू अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट कुछ ऐसी सिचुएशन बन रही है कि ये डिस्क है जो हमें ऊपर से ऐसे नजर आ रही है और हमने एक फोर्स अप्लाई किया है यहाँ से, जिस वजह से ये ऐसे रोटेट कर रही है, जिस वजह से ये डिस्क जो है ये ऐसे एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट कर रही है। अब जिस भी सरफेस पर हम इसको ऐसे रोटेट करवा रहे हैं तो उस सरफेस पर फ्रिक्शन मौजूद है जो इसका अपोज करेगा।
तो देखिए दो तरह का टॉर्क लग रहा है इस पर, एक तो टॉर्क फ्रिक्शन का और एक टॉर्क जो इस मशीन ने प्रोड्यूस किया है इसको रोटेट करवाने के लिए। अब एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है, इसका मतलब एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो, और एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो होने का मतलब है कि टॉर्क जीरो होना चाहिए। क्लियर ये बात? तो इस डिस्क पर लगने वाला नेट टॉर्क जीरो होगा। अगर हम फ्रिक्शन का टॉर्क कैलकुलेट कर लें तो बस उतना ही टॉर्क मशीन ने प्रोड्यूस किया है, क्योंकि दोनों टॉर्क इक्वल एंड अपोजिट होंगे। तो फ्रिक्शन का टॉर्क कैलकुलेट करना है, उसके लिए भी थोड़ी सी बातचीत हमें करनी पड़ेगी। एक तो देखो इस डिस्क के बारे में मास का कोई कुछ भी मेंशन नहीं किया हुआ कि इसका मास कितना है, है ना। तो फिर हम इसको एक बार के लिए एमजी के इफेक्ट को ना माने, भी एमजी का इफेक्ट अगर हम नहीं कंसिडर करते हैं और ये देखते हैं कि भाई इस पर हमने फोर्स अप्लाई किया है तो ग्राउंड से जो नॉर्मल रिएक्शन लग रहा होगा वो डिस्क के हर पॉइंट पर ऐसे ऊपर की तरफ लगेगा। यहां अगर देखा जाए तो नॉर्मल रिएक्शन ऐसे डिस्क के हर पॉइंट पर लग रहा है, और उस नॉर्मल रिएक्शन की बातचीत करें तो हम इस फोर्स के इक्वल बोल सकते हैं कि वो जो टोटल नॉर्मल रिएक्शन आएगा वो फोर्स के इक्वल आएगा। फोर्स के बारे में एक बात और बोली गई है कि इसको हमने यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मानना है ओवर the mop. तो जो फोर्स है एक तरह से हम बोल सकते हैं कि अगर इस डिस्क का रेडियस are है तो फोर्स का डिस्ट्रीब्यूशन पूरे एरिया पर हो रहा है, तो पर यूनिट एरिया जो फोर्स लग रहा है क्या हम उसको ऐसा बोल सकते हैं कि वो इतना आ जाएगा। और देखो जब कैलकुलेशन कर रहे हैं हमें ये पता है कि रोटेट होना है तो इस पर जो फ्रिक्शन लगेगा वो काइनेटिक फ्रिक्शन म्यू एन के इक्वल लगेगा, और एन जो है उसकी बातचीत हमें करनी पड़ेगी। तो डायरेक्ट देखो म्यू एन अगर हम लगाते हैं तो हर पॉइंट पर ये अलग-अलग रहेगा। अगर हम किसी एक एलिमेंट की बात करते हैं कि यहां से किसी आर डिस्टेंस पर हमने एक छोटा सा एलिमेंट माना है, डिस्क का ये छोटा सा जो एलिमेंट है ये एक रिंग जैसा है और ये रिंग रोटेट कर रहा है। इस रिंग पर पहले हम फोर्स कैलकुलेट करते हैं, उसका टॉर्क कैलकुलेट करते हैं, और फिर वो नेट टॉर्क जो है वो हर एक छोटे से पार्ट पर लग के इस पूरी डिस्क पर हमें टोटल टॉर्क मिलेगा। पॉइंट क्लियर हुआ? तो सबसे पहले तो इस रिंग की बात करते हैं, मान लेते हैं कि इसकी जो थिकनेस है वो डी आर है। तो इस छोटे से रिंग पर लगने वाला फोर्स कितना होगा, तो per unit length, per unit area जो फोर्स लग रहा है वो F upon pi R square हो जाएगा। इस रिंग का एरिया हो जाएगा two pi R into D R. तो ये फोर्स है जो इस रिंग पर लग रहा है। अब बेटू ये रिंग जब रोटेट होगा तो इस पर एक फ्रिक्शन आएगा पीछे की तरफ, उस फ्रिक्शन का टॉर्क देखो हर जगह पर ये फ्रिक्शन लग रहा है ऐसे।
उस फ्रिक्शन का टॉर्क कितना आ जाएगा, म्यू इंटू एन के इक्वल। और एन हम किसके इक्वल बोलेंगे, इस छोटे से रिंग के लिए इस डीएफ के इक्वल, क्योंकि, अ, वर्टिकल डायरेक्शन में इस एलिमेंट का कोई भी फोर्स, अ, मोशन नहीं है। तो जो इस छोटे से एलिमेंट पर लगने वाला फ्रिक्शन है वो हो जाएगा mu into D N. Value put करते हैं तो देखो एक तो पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, mu into two F by R square R into D R, यही तो बात होगी। अब हम देखना चाहते हैं कि इस फ्रिक्शन की वजह से टॉर्क कितना आया इस छोटे से एलिमेंट पर। तो इस छोटे से एलिमेंट पर लगने वाला टॉर्क हो जाएगा mu into, sorry, force into उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो फोर्स की वैल्यू पता है, इंटू are करेंगे तो इस छोटे से एलिमेंट पर लगने वाला टॉर्क पता चल जाएगा। यह आ जाएगा two mu F over R square R square D R. और ऐसे हर एक एलिमेंट पर टॉर्क लग रहा है। टोटल टॉर्क चाहिए तो इंटीग्रेट कर देते हैं, छोटा सा रिंग जीरो रेडियस से लेकर कैपिटल आर तक वेरी करवा रहे हैं, तो जो टोटल टॉर्क आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा integration of two mu F over R square R square D R, और आर का वेरिएशन बेटा जी जीरो से लेकर कैपिटल आर तक। बात समझ में आ गई आपको? तो टोटल टॉर्क हम लिख सकते हैं, ये आ जाएगा आर क्यूब बाई थ्री, तो two by three mu F R. Clear? तो two by three mu F R, इसका जो फोर्थ ऑप्शन है वो सही मैच करेगा इसमें। तो एक बार अप्रोच थोड़ा सा दोबारा देख लीजिए। हमने इस फोर्स अप्लाई करके इस मॉब को रोटेट करवाना होता है, डिस्क को रोटेट करवाना होता है। डिस्क रखी हुई है किसी हॉरिजॉन्टल सरफेस पर, जब ये रोटेट करेगी तो हॉरिजॉन्टल सरफेस पर हर जगह पर उस पर एक फ्रिक्शन लग रहा है। अब डायरेक्ट टोटल डिस्क पर हम फ्रिक्शन देखने की बजाय क्या कर रहे हैं, एलिमेंट वाइज जा रहे हैं कि इस एक रिंग वाले एलिमेंट पर जब ये रोटेट करेगा तो हर पॉइंट पर ऐसे फ्रिक्शन लग रहा है पीछे की तरफ। उस फ्रिक्शन का टॉर्क कैलकुलेट किया और टोटल जो टॉर्क है वो कैलकुलेट कर दिया हमने। जितना टॉर्क फ्रिक्शन का आएगा उतना ही टॉर्क उस मशीन ने प्रोड्यूस किया होगा। वो इसलिए बोल रहे हैं कि इसकी एंगुलर वेलोसिटी जो है वो कांस्टेंट होगी। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है two identical spherical balls of mass m radius r, each are struck on two ends of a rod of length 2r, mass m। तो ठीक है, ये जो स्फेरिकल बॉल है इन दोनों का मास भी m है और साथ के साथ ये जो रॉड है इसका मास भी m है।
रेडियस आर और रॉड की जो लेंथ दे रखी है ये हमें टू आर दी हुई है, ठीक है। The moment of inertia of system about an axis passing perpendicularly to the center of mass of the rod. तो इस एक्सिस के अबाउट हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए बेटू। अब देखो तीन एलिमेंट हैं, तीनों को हम अलग-अलग सेपरेट करके देखेंगे। इस एक्सिस के अबाउट पूरे सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है, तो उसके लिए हम इस एक्सिस के अबाउट रॉड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करेंगे और दोनों स्फीयर्स का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करेंगे, ऐड कर देंगे तो पूरे सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता चल जाएगा। अब बेटा ये जो बेसिक क्वेश्चन आते हैं इनमें आपको जो, अ, मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, जो, अ, बेसिक एलिमेंट्स हम देखते हैं वो सारे याद होने चाहिए। दो चीजें हैं देखो, सेंटर ऑफ मास हर एक एलिमेंट का पता होना चाहिए जो स्टैंडर्ड हम यूज करते हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो स्टैंडर्ड एलिमेंट्स का यूज करते हैं वो पता होना चाहिए। अब जैसे रॉड है तो रॉड के सेंटर से पास होने वाली एक्सिस के about moment of inertia M L square by twelve है, ये आपको याद होना चाहिए। तो इस रॉड का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो है M L square by twelve plus, देखो जब स्फीयर की बात करेंगे तो स्फीयर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया खुद की इस एक्सिस के अबाउट कितना होता है, कुछ ना मेंशन किया जाए तो स्फीयर हमेशा सॉलिड लेके चलेंगे और वो होता है two by five M R square. और हमें क्या चाहिए, इस एक्सिस के अबाउट चाहिए, तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम हम यूज करेंगे। इन दोनों एक्सिस के बीच की सेपरेशन कितनी है, देखो आर रेडियस ये है, आर ये है, तो ये सेपरेशन कितनी हो जाएगी टोटल टू आर के इक्वल, तो I C M plus M D square. ये तो एक स्फीयर के लिए हो गया, और टोटल जो दो ऐसे स्फीयर मौजूद हैं तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया को हम इसका ट्वाइस कर लेते हैं। हाँ जी, कैलकुलेशन आ जाएंगे इसके बाद, तो M four R square by twelve, तो वो तो हो जाएगा M R square by three plus, यहां से देखो ये फोर ट्वेंटी प्लस टू तो ट्वेंटी टू और इंटू ये वाला two, forty four by five M R square. Clear? तो ये आ जाएगा फोर, और जब हम एलसीएम लेके इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये रिजल्ट आ रहा है अपने सामने। कितना हो गया बेटू ये, ये हो जाएगा M R square five plus one thirty two by fifteen. तो जो फाइनल आंसर आ जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया का वो कितना आ जाएगा, one thirty seven by fifteen M R square.
क्लियर? तो आंसर देख लेते हैं एक बार। 137 बाई 15 एम आर स्क्वायर जो है थर्ड ऑप्शन इसका ठीक मैच करेगा। तो ये स्टैंडर्ड एलिमेंट्स का मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें पता है, तो हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं इजीली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा, क्वेश्चन नंबर 6। इसमें दिया हुआ है कि a rigid massless rod of length 3L has two masses attached at each end as shown in the figure. The rod is pivoted at point P on the horizontal axis. ठीक है, इसको P point पर हमने कुछ ऐसे हिंज किया हुआ है। When released from initial horizontal position, its instantaneous angular acceleration. तो बेटू एंगुलर एक्सेलरेशन इसको चाहिए तो torque equal to I alpha. भी अगर हमें अल्फा कैलकुलेट करना है तो इस पर रॉड पर लगने वाला टॉर्क पता चल जाए और सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता चल जाए तो torque equal to I alpha से हम अल्फा कैलकुलेट कर सकते हैं। एक तो देखो इसमें दिया हुआ है कि जो रॉड है ये मासलेस है, ठीक है, तो रॉड के पास तो खुद का कोई मास है नहीं, इसको हिंज कर रखा है इस पॉइंट के अबाउट, ये डिस्टेंस L और ये डिस्टेंस 2L दिया हुआ है। अब देखो यहां जो पार्टिकल है इसका मास 5m naught और इसका मास 2m naught दे दिया और फिर इस सिस्टम को रिलीज किया है, फिर इस सिस्टम को रिलीज किया है। तो आपसे ये पूछा है कि इस सिस्टम का एंगुलर एक्सेलरेशन कितना होगा just after the release. Forces कौन-कौन से लग रहे हैं, तो फोर्सेस एक तो यहां पर लगेगा इसका 5m naught g downwards, एक नॉर्मल रिएक्शन आ जाएगा, एक इसका आ जाएगा 2m naught g downwards. अब हिंज्ड एक्सिस के अबाउट रोटेशन होना है, हिंज्ड एक्सिस के अबाउट देखें तो नॉर्मल रिएक्शन का तो टॉर्क आएगा नहीं, इस एक्सिस के अबाउट 5 mg का टॉर्क आ रहा है ऐसे एंटी क्लॉकवाइज और 2 mg का टॉर्क आ रहा है ऐसे क्लॉकवाइज। तो इसका 5 mg का टॉर्क देखें कितना होगा, ये आ जाएगा 5 mg into L, और इसका टॉर्क देखें तो 2 mg into 2L यानी कि 4 mg L के इक्वल। तो क्लियर कट नजर आ रहा है कि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में टॉर्क ज्यादा होगा, तो एंगुलर एक्सेलरेशन भी इसका इसी डायरेक्शन में होना चाहिए। तो नेट टॉर्क को मैं लिखूंगा 5 mg into L minus 2 mg into 2L। तो टॉर्क आ जाएगा अपने पास m naught g into L। और अब हमने torque equal to I alpha put कर देना है, तो उसके लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट कर लेते हैं। रॉड खुद मासलेस है, सिर्फ ये दो पॉइंट एलिमेंट्स हैं, तो इनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना आ जाएगा इस एक्सिस के अबाउट एम आर स्क्वायर का समेशन हो जाएगा ना, ठीक लिखा है, तो ये आ जाएगा हमारे पास five M naught L square plus four और two eight M naught L square, तो ये आ जाएगा thirteen M naught L square. Clear है जी यहाँ तक? तो टॉर्क पता है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है, torque equal to I alpha use कर लेते हैं, तो अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, torque over moment of inertia, तो M naught G L over thirteen M naught G L square. तो एक तो एम नॉट कैंसिल आउट हो जाएगा, एक जी कैंसिल आउट हो जाएगा, और एक सेकेंड कुछ, हाँ यहाँ जी कहाँ से आ गया, ये thirteen M naught L square है, ठीक है। तो एक एम नॉट कैंसिल आउट हो रहा है, एक एल कैंसिल आउट हो रहा है, तो अल्फा की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, जी बाय थर्टीन एल, ठीक है। तो torque equal to I alpha basic relation हम यूज कर रहे हैं। ऑप्शंस देखें तो जी बाय थर्टीन एल फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है ये मैच हो जाएगा। क्लियर? तो torque equal to I alpha के बेसिक रिलेशंस हम इसमें यूज करके एंगुलर एक्सेलरेशन कैलकुलेट कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक स्लैब है जिस पर दो फोर्सेज F1 and F2 लग रहे हैं, सेम मैग्नीट्यूड F, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, और फोर्स F2 जो है ये तो XY plane में है और F1 जो है ये Z axis के अलोंग है। तो अगर हम इसको ड्रॉ करते हैं तो ये एक ऐसे प्लेट है, F1 force तो इस पर लग रहा है Z direction के अलोंग, और F2 जो फोर्स है ये एक्ट हो रहा है XY plane में। ये एंगल दिया हुआ है 30 डिग्री आपको। क्लियर? ये लेंथ भी 6 मीटर और 4 मीटर हम मेंशन कर लेते हैं। तो एक स्क्वायर, सॉरी ये रेक्टेंगुलर प्लेट है, एक स्लैब है, इस पर दो फोर्स लग रहे हैं। The moment of these forces about point O, moment of force मतलब हम टॉर्क की बात करना चाहते हैं, तो इन दोनों फोर्सेस का जो टॉर्क है इस पॉइंट के अबाउट पूछा गया है वो कितना होगा। तो बेटू एक चीज हमें ये पता है कि किसी भी पॉइंट के अबाउट जब हम टॉर्क कैलकुलेट करते हैं तो टॉर्क होता है आर क्रॉस एफ।
जब हम टॉर्क की बात करते हैं तो टॉर्क आता है आर क्रॉस एफ। अब देखो जब मैग्नीट्यूड वाइज बात कर रहे हैं तो टॉर्क का जो मैग्नीट्यूड आ जाएगा वो कितना हो जाएगा, आर एफ साइन थीटा। तीन कंडीशंस ऐसी होती हैं जब टॉर्क जीरो हो जाता है, कौन कौन सी, या तो आर जीरो हो जाए या एफ जीरो हो जाए या साइन थीटा जीरो हो जाए। एफ जीरो होने का मतलब है कि हमने फोर्स अप्लाई नहीं किया, तो बेटू जब फोर्स ही नहीं है तो उसके टॉर्क की बात नहीं होती। आर जीरो होने का मतलब है कि फोर्स उसी पॉइंट पर हम अप्लाई कर रहे हैं जिसके अबाउट हमें टॉर्क चाहिए। क्लियर। और साइन थीटा जीरो होने का मतलब क्या हुआ, देखो इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क चाहिए, ये हमारे पास पोजीशन वेक्टर आर है और इस पॉइंट पर फोर्स लग रहा है सपोज एफ, तो आर और एफ में जो एंगल है ना उसको बोला जाता है थीटा। तो साइन थीटा जीरो होने का मतलब है या तो थीटा जीरो हो जाएगा, फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा, या थीटा 180 डिग्री हो जाएगा, फोर्स अपोजिट में लगेगा। दोनों ही कंडीशन में जो फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन है ना वो उस पॉइंट से पास कर रही है कि थीटा जीरो हो जाएगा तो भी लाइन ऑफ एक्शन वहां से पास कर जाएगी और 180 हो जाएगा तो भी लाइन ऑफ एक्शन उस पॉइंट से पास करेगी। ठीक है, <coughs> एक्सक्यूज मी। तो देखो बेटा टॉर्क जीरो आ जाएगा, या तो फोर्स जीरो हो जाए या फोर्स उसी पॉइंट पर लग जाए जिसके अबाउट टॉर्क चाहिए, या फिर फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन उस पॉइंट से पास हो जाए। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में हम ये दोनों चीजें यूज करके टॉर्क कैलकुलेट करेंगे। एक तो बेसिक डेफिनेशन से तो हम पहले वाले फोर्स का टॉर्क कैलकुलेट कर लेंगे। देखो जो F1 दिया हुआ है ये एक्ट कहां पर हो रहा है, two I cap plus three J cap पर। तो F1 का जो टॉर्क आ जाएगा वो कैलकुलेट करना है, तो आर क्रॉस एफ से हम चले जाएंगे। ये है two I cap three J cap और जो फोर्स अप्लाई किया हुआ है वो है एफ के कैप में। क्लियर। तो यहां से देखो जो फर्स्ट फोर्स का टॉर्क आ जाएगा बेटू वो कितना होगा, तो आई कैप के साथ देखेंगे तो ये three F minus J cap के साथ देखेंगे तो टू एफ और के कैप के साथ ये जीरो आ जाएगा। तो फर्स्ट फोर्स का जो टॉर्क आ जाएगा वो होगा three F I cap minus two F J cap. Clear. उसके बाद हम बात करते हैं एफ टू के टॉर्क की। तो बेटो एफ टू का जब टॉर्क देख रहे हैं ना तो हम एक काम कर लेते हैं, इस एफ टू के दो कंपोनेंट्स कर लेते हैं, इजी हो जाएगा रेदर देन हम इसमें डिटर्मिनेंट मेथड से जाके सॉल्व करें। हम एक काम कर लेते हैं, इस फोर्स का एक कंपोनेंट आ जाएगा एफ कॉस थर्टी और देखो इसकी जो लाइन ऑफ एक्शन है वो इस पॉइंट से पास हो रही है। तो एफ कॉस थर्टी जो कंपोनेंट है इस कंपोनेंट का टॉर्क आ जाएगा जीरो, because उसकी लाइन ऑफ एक्शन उस पॉइंट से पास कर जाएगी। दूसरा कंपोनेंट आएगा इस डायरेक्शन में एफ साइन थर्टी।
और इस F sin 30 का टॉर्क बिल्कुल आएगा। अगर हम इस एक्सिस की बात करें या ये कह लो कि पॉइंट से जो पोजीशन वेक्टर ड्रॉ करेंगे वो इस डायरेक्शन में है और F अंदर की तरफ लग रहा है, तो R cross F जो आएगा ये अपवर्ड डायरेक्शन में आ जाएगा, यानी कि K cap में हमारे पास इस फोर्स का टॉर्क बचेगा। बात समझ में आ गई? R vector किधर की तरफ है, J cap के अलोंग है, और F vector किधर है, माइनस आई कैप के अलोंग है। तो R cross F देखेंगे तो ये Z direction में आ जाएगा। तो सेकंड फोर्स का जो टॉर्क होगा बेटू, मैग्नीट्यूड वाइज फोर्स कितना है F sin theta, और डिस्टेंस कितना है परपेंडिकुलर डिस्टेंस 6, और डायरेक्शन क्या है इसकी के कैप। तो this is three F K cap. तो टोटल टॉर्क अगर चाहिए तो दोनों को ऐड कर दें, तो रिजल्टेंट टॉर्क इस स्लैब पर जो आएगा वो आ जाएगा, F तो कॉमन ले लें इसमें से, this is three I cap minus two J cap plus three K cap. हाँ जी, तो ये इस पर नेट टॉर्क आ जाना है। क्लियर? हाँ जी, तो जो रिजल्ट आ रहा है three I cap minus two J cap plus three K cap, third option इसका मैच हो जाएगा। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर 8 में दिया हुआ है कि an equilateral triangle ABC is cut from a thin solid sheet of wood. तो किसी वुडन शीट में से ये ट्रायंगल एबीसी कट किया हुआ है, ठीक है। DEF are the mid points of its sides and G is centre of the triangle. इस ट्रायंगल का सेंटर G पर है। Moment of inertia of the triangle about an axis passing through G, तो इस G से पास होने वाली, सेंटर से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें दे रखा है I naught. If the smaller triangle DEF is removed from ABC, the moment of inertia of remaining figure about the same axis is I. तो I और I naught में रिलेशन बताना है बेटू। ऐसा है देखो कि ये हमारे पास एक ट्रायंगल दिया हुआ है ABC, ठीक है, और इस पूरे ट्रायंगल का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो आई नॉट है। अब आपसे ये बोल दिया कि इस ट्रायंगल में से इस छोटे वाले ट्रायंगल DEF को हटा दिया, तो जो रिमेनिंग पोर्शन बचेगा वो क्या बचेगा फिर, जैसे हम DEF को हटाएंगे तो ये वाला पोर्शन बचता है, और हमसे पूछा गया कि इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के अबाउट कितना होगा। तो देखो बेटा जी, अब अप्रोच तो वही है जैसे हम सेंटर ऑफ मास के टाइम भी यूज करते थे कि जो पार्ट कट किया है वापस उसको ऐड कर देंगे सेम एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट। जब दोनों का मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऐड करेंगे तो वो हमें टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस पूरे ऑब्जेक्ट का मिल जाएगा। क्लियर? अब देखो इसका moment of inertia I naught है, उसका यूज करते हुए हम ये वाला मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करेंगे छोटे वाले ट्रायंगल का, और रिमेनिंग पोर्शन का फिर हमें पता चलेगा। देखो कोई भी ऑब्जेक्ट है, जब हम बात करते हैं उसके मोमेंट ऑफ इनर्शिया की, तो वो प्रोपोर्शनल रहेगा किसके, एक तो मास के और डिस्टेंस का स्क्वायर। जब हम ट्रायंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करेंगे, अगर इस ट्रायंगल की साइड ए मान लेते हैं तो बेटू पूरी कैलकुलेशन में नहीं जाएं तो भी हम इसको बोल सकते हैं कि ये जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो मास और साइड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा। क्लियर? दूसरी बात, इस मास की भी बात करें तो मास डेंसिटी इनटू एरिया हो जाएगा। सरफेस मास डेंसिटी अगर हमें पता है और इनटू इसका एरिया करेंगे तो हमें इस जो शीट है ट्रायंगुलर शीट, इसका मास पता चल जाएगा। तो जो मास आ जाएगा वो भी इसके एरिया के प्रोपोर्शनल आ जाएगा। तो हम यहां से ये बोल सकते हैं कि मास जो है वो फिर से प्रोपोर्शनल है किसके, ट्रायंगल के एरिया के, और एरिया जो है वो साइड स्क्वायर के प्रोपोर्शनल रहेगा। तो हम ये भी बोल सकते हैं कि मास भी प्रोपोर्शनल है ए स्क्वायर के। इन जनरल देखो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस ट्रायंगल का लिखेंगे, जो आई नॉट लिखा हुआ है, क्या हम उसको कुछ constant times A raise to power four लिख सकते हैं क्या? कैलकुलेशन में नहीं जाना, इसलिए हम उस चीज को प्रोपोर्शनैलिटी से सॉल्व कर रहे हैं, बिकॉज आई और आई नॉट का रिलेशन चाहिए बस हमें, और कुछ भी नहीं करना, ठीक है ना। तो कैलकुलेशन में नहीं जाना, हम ये बोल रहे हैं ट्रायंगल का जो भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो इसका मास इनटू साइड स्क्वायर हो जाएगा उसके प्रोपोर्शनल, और मास जो है वो डेंसिटी इनटू एरिया, तो मास भी किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, ए स्क्वायर के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो आई नॉट जो है वो K times A raise to power four हो जाना है। अच्छा दूसरी बात, अब यहां देखो जरा, इसकी बात करते हैं तो इसकी साइड कितनी हो जाएगी। अब क्योंकि ये मिड पॉइंट की बातचीत चल रही है यहां पर, टोटल साइड ए है तो ये ए बाई टू हो जाएगा, इधर से ये ए बाई टू हो जाएगा, एंगल 60 डिग्री है तो इसको भी कितना होना पड़ेगा बेटू, ए बाई टू। तो ये जितने भी छोटे वाले ट्रायंगल्स बन रहे हैं सबकी साइड ए बाई टू है। तो अगर इसका moment of inertia I naught है तो फिर इस छोटे वाले ट्रायंगल का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया I one है वो कितना हो जाएगा, k times A by two का रेस टू पावर फोर। तो this is K A raise to power four by sixteen. तो हम बोल सकते हैं कि छोटे वाले ट्रायंगल का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा वो आई नॉट बाय सिक्सटीन होना चाहिए, ठीक है जी। तो अब बस हम यूज कर लेते हैं इसमें रिलेशन की। Total moment of inertia I naught किसके इक्वल होना चाहिए, आई वन प्लस आई जो हमें कैलकुलेट करना है, ठीक। तो यहां से पता चलेगा कि आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, I naught minus I one which is I naught by sixteen. तो फाइनली जो आई वन, सॉरी आई आ जाएगा हमारे पास, this is I, I is I naught minus I one, ठीक है। और I one को हमने आई नॉट बाय सिक्सटीन लिखा हुआ है, तो जो आई की वैल्यू आ जाएगी बेटू, ये आ जाएगी fifteen by sixteen I naught. Clear है जी? तो अगर हम ऑप्शंस की बात करते हैं तो ऑप्शंस हमारे पास आ जाएंगे, ये रहा fifteen by sixteen I naught, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन में देखो दिया हुआ है कि a string is wound around a hollow cylinder of mass five K G and radius half metre. If the string is now pulled with a horizontal force of forty Newton and the cylinder is rolling without slipping on horizontal surface, then its angular acceleration will be. तो जैसे अभी हमने रोलर वाला क्वेश्चन डिस्कस किया था, सेम अप्रोच पर ये जाएगा। डिफरेंस ये है कि वहां पर फोर्स जो था वो सेंटर पर लग रहा था, ठीक है, और यहाँ फोर्स जो है वो एज पर लगेगा, तो वहां पर उस गिवन फोर्स का टॉर्क नहीं आ रहा था, जबकि यहाँ पर ये जो एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया हुआ है इसका भी टॉर्क हमें कंसिडर करना होगा, एज वेल एज सिलेंडर जो दिया हुआ है ये हॉलो है। तो एक बार हम कैलकुलेशंस करके देखते हैं इसकी। एक सिलेंडर है, हमने इस पर एक फोर्स अप्लाई किया हुआ है फोर्टी न्यूटन का। यहां से जैसे ये फोर्स अप्लाई करेंगे, अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो ये डायरेक्ट ट्रांसलेशन मोशन में जाता, फ्रिक्शन मौजूद है तो उस वजह से क्या होगा, जैसे ही आगे जाने की कोशिश करेगा तो यहां से एक फ्रिक्शन आ जाएगा पीछे की तरफ। इन फोर्सेस की वजह से ये जो सिलेंडर है इसका सेंटर ऑफ मास तो ए एक्सेलरेशन से आगे जाएगा और ये रोटेट हो रहा है किसी एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा से। क्लियर? ट्रांसलेशन मोशन की इक्वेशन क्या लिखेंगे, तो नेट फोर्स आ जाएगा F minus F, this is mass into acceleration. और देखो टॉर्क लिखना है तो जो भी ऑब्जेक्ट फ्री टू रोटेट होती है वो कौन सी एक्सिस के अबाउट रोटेट करती है, उस एक्सिस के अबाउट जो सेंटर ऑफ मास से पास करती है। तो इस एक्सिस के अबाउट जब हम इस फोर्स का टॉर्क देख रहे हैं वो क्लॉकवाइज आएगा, फ्रिक्शन का टॉर्क भी क्लॉकवाइज आएगा, तो जो नेट टॉर्क लिखेंगे वो आ जाएगा F into R clockwise में plus small F into R, ये भी क्लॉकवाइज में, और किसके इक्वल हो जाएगा, आई अल्फा। बेटू सिलेंडर जो है ये हॉलो है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेंटर से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट एम आर स्क्वायर हो जाएगा, और अल्फा को हम क्या लिख दें, ए बाय are. तो यहां से देखो एक आर तो ये कैंसिल आउट हो रहा है, एक ये वाला आर कैंसिल आउट हो रहा है, तो हमारे पास इक्वेशन बन रही है F plus F equals to M A. अब ये जो फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन आ रही है, ट्रांसलेशन मोशन की एक रोटेशन मोशन की, इन दोनों को हम ऐड कर लेते हैं। तो जैसे इन दो इक्वेशंस को ऐड करेंगे तो F और F ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, रिलेशन बचेगा two F equals to two M A, या फिर force equal to mass into acceleration बचेगा। तो देखिए फोर्स जो दिया हुआ है वो 40 न्यूटन है, मास 5 केजी है, तो ये आ जाएगा 40 इक्वल्स टू 5 इंटू ए, या फिर ए जो आएगा वो आएगा 8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो सिलेंडर का एक्सेलरेशन अगर 8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है तो angular acceleration is A by R. Radius दिया हुआ है इसका 0.5 मीटर, तो ये आ जाएगा 8 upon 0.5, this is 16 radian per second square. Clear? तो थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट मैच करेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है कि एक circular disc D1 of mass m and radius r has two identical discs D2 and D3 of same mass and same radius attached rigidly at its opposite ends. तो बेटू एक तो ये डिस्क D1 दे रखी है और इसके साथ ये दो डिस्क हमने ऐसे अटैच करी हैं D2 and D3. The moment of inertia of the system about its axis OO dash passing through the center D1 as shown in the figure. तो ये जो एक्सिस OO dash दी हुई है इसके अबाउट हमें इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए टोटल। तो हालांकि डायग्राम में थोड़ा सा ऐसा है कि सिचुएशन क्लियर नहीं हो पा रही है कि किस तरह से इसको अटैच किया हुआ है, तो हम एक काम कर लेते हैं, हम ऐसा मान लेते हैं कि ये वाली जो डिस्क है इसको इस हॉरिजॉन्टल डिस्क के साथ ऐसे सेंटर पर अटैच किया हुआ है। एक तो ये वाली जो डिस्क D1 है ये हॉरिजॉन्टल में ऐसे रखी हुई है और D2 और D3 जो हैं वो इसके परपेंडिकुलर कुछ ऐसे अटैच की हुई हैं, ऐसा जैसा डायग्राम देख के अपीयर हो रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग हम एक बार सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो देखिए ये जो दो डिस्क इसके साथ अटैच की हुई हैं इनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के अबाउट कैलकुलेट करना और एक खुद का इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के अबाउट कैलकुलेट करना है। तो ये जो डिस्क D1 है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें डायरेक्ट पता है कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा M R square by two. जो सेंटर से पास होने वाली प्लेन के परपेंडिकुलर एक्सिस होती है उसके about moment of inertia disc का होता है M R square by two. अब देखो बेटू, जो डिस्क के सेंटर से पास हो रही है और प्लेन के परपेंडिकुलर एक्सिस है, इसके about moment of inertia M R square by two है, तो ये वाली जो एक्सिस डिस्क के प्लेन में लाई करेगी, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर हम आईपी मानते हैं तो ये वाला भी आईपी हो जाएगा। परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम से पता चलेगा कि two I P equals to M R square by two, या फिर प्लेन में लाई करने वाली और सेंटर से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट देखें तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा M R square by four. Clear? तो ये वाली जो डिस्क है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसके प्लेन और सेंटर से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट है M R square by four. Parallel axis theorem use कर रहे हैं तो इस एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा ICM plus M D square plus M D square. तो बेटू कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा five by four M R square. Clear? ऐसा ही मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो थर्ड डिस्क है उसके लिए भी लिखेंगे, तो थर्ड डिस्क का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा वो भी five by four M R square आ जाएगा। कंबाइंड सिस्टम का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो हो जाएगा I one plus I two plus I three, तो this is M R square by two plus five by four plus five by four, तो इसको five by two M R square लिख दें तो टू पॉइंट फाइव ये हो गया, हाफ ये हो गया, तो this is three M R square. Clear? तो जो फाइनल मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा वो थ्री एम आर स्क्वायर आ जाएगा और उसके अकॉर्डिंग जो ऑप्शन नंबर वन है वो हमारा करेक्ट आंसर मैच कर जाएगा। ठीक है, तो हम ये मान के चल रहे हैं कि जो दो डिस्क हैं ये इसके प्लेन के परपेंडिकुलर अटैच कर रखे हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन। इसमें दिया हुआ है कि the magnitude of torque on a particle of one K G is 2.5 Newton meter about the origin. If force acting on it is 1 Newton and the distance of particle from the origin is 5, then angle between force and position vector. तो जैसा कि पहले हम डिस्कस कर चुके हैं कि अगर किसी पॉइंट के अबाउट टॉर्क चाहिए तो उस टॉर्क की बात करते हैं तो ये होता है आर क्रॉस एफ, और मैग्नीट्यूड वाइज इसको लिखते हैं R F sine theta, where theta is angle between this position vector and force. अब देखो जो डाटा दिया हुआ है उसमें आपको ये दे रखा है कि जो टॉर्क लग रहा है ये तो है 2.5, पोजीशन वेक्टर जो है, जो देखिए टॉर्क है 2.5, if the force acting on it is 1 newton, तो फोर्स का मैग्नीट्यूड 1 है and the distance of particle from the origin is 5, तो ये 5 है।
Then angle between force and position vector. तो सिंपल कैलकुलेशन है, ये जो साइन थीटा की वैल्यू है ये कितनी आ जाएगी, हाफ, फाइव से फाइव कैंसिल आउट हो जाएगा, तो थीटा की वैल्यू आ जाएगी थर्टी डिग्री, या फिर ये कह सकते हैं कि पाई बाय सिक्स रेडियंस। तो इस क्वेश्चन का जो सेकंड ऑप्शन है वो हमारे पास करेक्ट मैच हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में बेटा दिया हुआ है कि let the moment of inertia of a hollow cylinder of length thirty centimetre, एक हॉलो सिलेंडर है जिसकी लेंथ दे रखी है और inner radius ten centimetre and outer radius twenty centimetre दिया हुआ है। About its axis be I, the radius of a thin cylinder of same mass such that its moment of inertia about its axis is also I is. तो अब देखो दो अपने पास सिलेंडर दे रखे हैं, एक हॉलो सिलेंडर है जिसकी थिकनेस कुछ ना कुछ मौजूद है, इसका इनर रेडियस और आउटर रेडियस हमें दिया हुआ है। ठीक है जी, इनर रेडियस इसका दे रखा है सपोज आर वन और आउटर रेडियस है are to, इसका mass m moment of inertia I है। और हमसे बोला गया है कि हमें एक थिन सिलेंडर की बात करनी है, एक थिन हॉलो सिलेंडर जिसका मास सेम है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम है, तो उसका रेडियस कितना रखना पड़ेगा, उसका रेडियस कितना होगा। तो ये जो हमारे पास एक थिक हॉलो सिलेंडर है, इसका आपको इनर रेडियस और आउटर रेडियस दिया हुआ है। तो इसके लिए देखो inner radius outer radius R one R two है अगर, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो आ जाएगा इसका वो कितना होना चाहिए। तो ये चीज आपको ध्यान रहनी चाहिए कि इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा ये होगा M R one square plus R two square by two. तो बेटू ये भी स्टैंडर्ड फॉर्मेट में ही आपको याद रखना है कि इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है वो M R one square plus R two square by two होता है। एक बार थोड़ा सा मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि इसको सॉल्व कैसे करते हैं हम लोग। होता ये है कि ये जो हॉलो सिलेंडर है, मान लेते हैं कि इसकी जो सरफेस डेंसिटी है वो सिग्मा है, डिस्क के लिए अपन बात कर लेते हैं, वही सिलेंडर के लिए भी आगे चला जाएगा। तो इसकी सरफेस डेंसिटी अगर सिग्मा है तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखना है हमें। हम क्या काम करेंगे, जो ये खाली पार्ट है इसको फिल कर देंगे और कंप्लीट हमें एक ये वाली डिस्क मिल जाएगी। ठीक है, तो बेसिक अप्रोच है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया प्लस इसका moment of inertia equals to इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया। क्लियर? तो अब देखो इस ऑब्जेक्ट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें चाहिए, प्लस ये एक डिस्क है जिसका रेडियस कितना है आर वन, तो आर वन रेडियस की डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है M R square by two. इसका मास लिखेंगे तो वो कितना आ जाएगा, तो इसका मास आ जाएगा इसकी डेंसिटी into pi r one square by two, ये हो जाएगा एम, ठीक है, एक r square by two, sigma into area तो इसका मास हो जाएगा, तो m r square by two इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा। सिमिलरली जब इसके लिए लिखेंगे तो इसका रेडियस है आर टू, तो इसका मास हो जाएगा sigma into pi r two square into r two square by two, तो m r square by two इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा। अब बात करते हैं सिग्मा की। तो देखो ये जो हॉलो सिलेंडर हमें दिया हुआ है इसका मास एम है, ना कि उस बड़े वाले सिलेंडर का। तो अगर इस हॉलो सिलेंडर का मास एम है तो ये जो सिग्मा की वैल्यू आएगी आ जाएगी मास अपॉन इसका area which is pi r two square minus r one square. तो यहाँ से जब हम वैल्यू सॉल्व करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, तो हमारे पास आ जाएगा कि ये वाला जो हॉलो सिलेंडर है जिसकी थिकनेस हमें दे रखी है, इनर रेडियस आर वन और आउटर रेडियस आर टू है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा m r one square plus r two square by two. Clear? तो अब इसमें सिचुएशन में हमें दिया हुआ है कि आर वन की वैल्यू जो है वो टेन सेंटीमीटर है और are to जो है ये ट्वेंटी सेंटीमीटर है। और इस थिन हॉलो सिलेंडर की बात करें तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी सेम दे रखा है, मास भी सेम है, तो उसका रेडियस अगर आर है तो उस हॉलो सिलेंडर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा एम आर स्क्वायर। तो सिंपल एक रिलेशन आ जाएगा कि आर जो होगा वो आ जाएगा square root of r one square plus r two square by two. बस अब हमें वैल्यूज पुट करनी है। आर वन आर टू दिए हुए हैं ट्वेंटी सेंटीमीटर और टेन सेंटीमीटर, तो ये आ जाएगा टेन का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी का स्क्वायर बाय टू, तो which is square root of two fifty centimetre. Clear? तो ऑप्शन से एक बार चेक कर लेते हैं। ऑप्शंस में दिया हुआ है ट्वेल्व सेंटीमीटर, एटीन सेंटीमीटर, फोर्टीन और सिक्सटीन सेंटीमीटर। तो स्क्वायर रूट ऑफ 256 जो है वो सिक्सटीन सेंटीमीटर के अराउंड आ जाएगा। तो अप्रोक्सीमेटली देखा जाएगा तो सिक्सटीन सेंटीमीटर इसका रेडियस होना चाहिए। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि moment of inertia of a solid sphere about an axis parallel to its diameter and at a distance of x from it is I. Which of the following graphs represent Ix? तो ये बेसिकली मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी भी एक एक्सिस के अबाउट है जो सेंटर से x डिस्टेंस पर है, उसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात चल रही है। सेंटर के अबाउट हमें पता है two by five M R square हो जाएगा, और किसी इस एक्सिस के अबाउट बात कर रहा है जो यहां से x डिस्टेंस पर है, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा I C M plus M X square.
तो अब वाई एक्सिस पर तो ये है आई और एक्स एक्सिस पर है एक्स, तो ये एक पैराबोला बनना चाहिए, ठीक है, फेसिंग अपवर्ड होगा और वाई इंटरसेप्ट जो है वो नॉन जीरो आ जाएगा। तो स्ट्रेट लाइन तो हो नहीं सकता, पैराबोला बनना चाहिए और वो भी वाई इंटरसेप्ट नॉन जीरो के साथ। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 में दिया हुआ है कि a particle of mass 20 gram is released with an initial velocity 5 metre per second along the curve from point A as shown in the figure. तो इस पॉइंट ए से इस पार्टिकल को 5 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से ये इस कर्व के अलोंग भेज रहा है। Point A is at height h from point B. The particle slides along frictionless surface. तो फ्रिक्शन है नहीं, ये यहां से यहां तक स्लाइड करते हुए जा रहा है। कितना डिस्टेंस नीचे जाना है इसने? 10 metre. When the particle reaches point B, its angular momentum about point O. तो O point के अबाउट एंगुलर मोमेंटम चाहिए। O point से इसका डिस्टेंस कितना हो जाएगा? 10 एंड 10, 20 मीटर। अगर हमें B point पर स्पीड पता चल जाए तो फिर तो एंगुलर मोमेंटम पॉइंट O के अबाउट लिखना इजी हो जाएगा। हम लिख देंगे एम वी इंटू ये वाला परपेंडिकुलर डिस्टेंस उसका एंगुलर मोमेंटम हो जाएगा। तो पहला टास्क हमारा यही होगा कि हम इस पॉइंट बी पर वेलोसिटी कैलकुलेट करेंगे कितनी आएगी। तो वेलोसिटी कैलकुलेट करना है तो ए से बी तक हम एनर्जी कंजर्वेशन यूज कर लें। पॉइंट ए से पॉइंट बी तक हम एनर्जी कंजर्वेशन यूज करेंगे। तो देखो बेटा जी, फ्रिक्शनलेस सरफेस है, नॉर्मल रिएक्शन का वर्क डन वैसे ही जीरो होगा क्योंकि वो परपेंडिकुलर टू द वेलोसिटी है। तो हम ये बोल सकते हैं कि ए से बी तक जो मैकेनिकल एनर्जी है वो कंजर्व रहेगी, ठीक है ना। ए पॉइंट पर देखना जो एनर्जी है वो है हाफ एम वी स्क्वायर, और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी अगर बी पर जीरो मानते हैं तो वहां पर आ जाएगी ये इतनी, this is equal to half m v square उस पॉइंट पर। तो देखो वी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक तो 25 तो ये आ जाएगा, प्लस जी को अगर 10 मान लेते हैं तो 200 ये आ जाएगा। तो we clear cut हमें पता चल जाएगा कि स्क्वायर रूट ऑफ 225 यानी कि 15 मीटर पर सेकेंड स्पीड हो जाएगी उसकी इस पॉइंट पर, ठीक है। और डिस्टेंस कितना है टोटल पॉइंट ओ से इसका 20 मीटर, तो जो एंगुलर मोमेंटम आ जाएगा वो आ जाएगा m 20 ग्राम दिया हुआ है इंटू we into are, ठीक है। तो कितना आ जाएगा ये 15 फोर जा 60 और वो आ जाएगा 6 kilogram metre square per second, ठीक है। तो आंसर जो आ जाएगा वो आ जाएगा 6 kilogram metre square per second, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
इसमें दिया हुआ है कि a thin circular plate of mass m and radius r has its velocity, sorry, has its density varying as rho equals to rho naught r, with rho naught as constant and r is at distance from its center. ठीक है, एक सर्कुलर प्लेट है, मास दे रखा है, रेडियस दे रखा है, डेंसिटी जो है वो वेरी कर रही है। Moment of inertia of circular plate about its axis perpendicular to the plate and passing through its edge is A M R square, find value of this A. तो बेटू ऐसा है कि अगर तो ये जो प्लेट है यूनिफॉर्म डेंसिटी की होती फिर तो कोई इशू नहीं था, डायरेक्ट हम बोलते कि इसका moment of inertia M R square by two हो जाना है। बट यहाँ क्या है, वेरिएबल डेंसिटी है, डेंसिटी का वेरिएशन दे रखा है रो नॉट इंटू आर के इक्वल, जहां आर कोई इसका डिस्टेंस है सेंटर से। ठीक है, तो हमें इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए, तो इसको सॉल्व करके देख लेते हैं हम। देखिए अप्रोच क्या रहेगी, इस पॉइंट पर हम जाके आर डिस्टेंस पर एक छोटा सा एलिमेंट मानते हैं जिसकी थिकनेस है डी आर। ठीक है, टोटल मास जो है वो एरिया पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो इस पोजीशन पर जब हम मास की बात करेंगे, इस एलिमेंट का जो मास आ जाएगा वो बेटू कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा rho into two pi r d r, density into इसका एरिया। ठीक है ना, और रो की वैल्यू कितनी है, रो नॉट आर, तो ये आ जाएगा two pi rho naught r square d r के इक्वल। कोई इशू यहां तक नहीं होना चाहिए। देखो एक तो डिस्क का टोटल मास एम दिया हुआ है, टोटल मास कितना आ जाएगा इसका इंटीग्रेशन और वेरिएशन जीरो से आर तक हो जाएगा, तो ये आ जाएगा two rho naught pi r square का इंटीग्रेशन हो जाएगा आर क्यूब बाय थ्री के इक्वल। तो ये तो है बेटा जी टोटल मास। ठीक है, और जब हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करेंगे तो उसमें भी हमें यही अप्रोच लगानी पड़ेगी कि ये जो रिंग है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम इस एक्सिस के अबाउट कैलकुलेट कर लें और टोटल सबको ऐड कर देंगे तो इस डिस्क का हमें टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता चलेगा। तो इस रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा वो लिखते हैं। इस एलिमेंट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा D M into R square के इक्वल। ठीक है, डीएम की वैल्यू हमें पता है two rho naught pi r square d r, और एक ये स्क्वायर है तो r raise to power four हो जाएगा। जब टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखेंगे तो वो आ जाएगा integration of d I हाँ जी, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, वेरिएशन जो होगा वो जीरो से आर तक का रहेगा। तो जीरो से आर तक जब इसको वेरी कर रहे हैं तो ये वैल्यू देखो हमारे पास आ जाएगी two rho naught pi r raise to power four जो है इसका इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, r raise to power five over five. ठीक है, अब देखो इसको दोनों को कंपेयर कर लेते हैं, तो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखेंगे उसको कितना लिख देंगे, जो rho naught pi r cube है, देखो बेटू टू बाय फाइव तो ये रहा, rho naught pi r cube को मैं वहां से क्या लिख सकता हूं, three m by two. Clear, तो एक टू कैंसिल आउट हो जाना है, जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमारे पास बचेगा ये आएगा three by five m r square. तो एक बार ऑप्शंस पे चलते हैं, ऑप्शंस में क्या दिया हुआ है हमें, ऑप्शंस में दिया हुआ है कि ये जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है ये A times m r square है और ए की वैल्यू पूछ रहा है, तो ये वैल्यू आ जाएगी थ्री बाय फाइव के इक्वल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें दिया हुआ है कि solid sphere and solid cylinder of identical radii approach an incline with same linear velocity. तो एक ठीक है सॉलिड स्फीयर है, दूसरा सॉलिड सिलेंडर है, सेम वेलोसिटी है, both roll without slipping all throughout, हमेशा प्योर रोलिंग हो रही है मानते हुए बात करनी है। The two climb maximum height h sphere और h cylinder on the incline, तो स्फीयर और सिलेंडर की जो हाइट राइज हो रही है उसका रेशो पूछा गया है। तो हम एक बार जनरलाइज इसको सॉल्व कर लेते हैं और उसके बाद फिर वैल्यूज पुट कर लेंगे। तो देखो इसमें ये दे रहा है कि यहाँ एक ऑब्जेक्ट है, ये प्योर रोलिंग करते हुए आ रही है और फिर इसने राइज करना है यहाँ पर। तो जब प्योर रोलिंग हो रही है, देखो यहाँ पर स्पीड कुछ v है, इसकी एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है। जैसे जैसे ये ऊपर राइज करेगा तो इस इंस्टेंट पर एक फ्रिक्शन आएगा, इस पर mg आएगा और नॉर्मल आएगा। इसकी स्पीड कम हो रही है, इसकी एंगुलर वेलोसिटी कम हो रही है और फाइनली किसी इंस्टेंट पर जाके ये रुकेगा जहां इसकी वेलोसिटी भी जीरो है और यह ओमेगा भी, इसकी एंगुलर वेलोसिटी भी जीरो है। सेंटर ऑफ मास जो है सपोज तब तक ये h हाइट राइज कर रहा है, सेंटर ऑफ मास की जो हाइट है वो h राइज हो रही है। तो देखिए यहाँ जो काइनेटिक एनर्जी है वो सारी की सारी कन्वर्ट हो जाएगी किसमें, पोटेंशियल एनर्जी में। तो ये अप्रोच अगर हम यूज करेंगे तो इनिशियल देखो काइनेटिक एनर्जी कितनी है, ये हो जाएगी ट्रांसलेशन मोशन की वजह से हाफ एम वी स्क्वायर और रोटेशन की वजह से हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। अब देखो बेटा जी हमें ये पता है कि इसकी प्योर रोलिंग हो रही है तो जो ओमेगा है वो कितना हो जाएगा, V by R, तो ओमेगा स्क्वायर कितना हो जाएगा, V square by R square. तो यहाँ हम इजीली लिख सकते हैं कि जो काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी वो होगी half V square M plus I by R square, ठीक है जी। और ये जो काइनेटिक एनर्जी है इसको किसके इक्वल हमने पुट करना है, ये काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी इसकी पोटेंशियल एनर्जी के इक्वल, तो this is M G H, ठीक। तो अब देखो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि जो हाइट एच राइज हो रही है वो कितनी होगी, एम जी से डिवाइड कर लें तो ये आ जाएगा V square by two G, तो ऐसे रख लो और एम अंदर क्लब कर देते हैं, तो एम को क्लब करेंगे तो आ जाएगा one plus I by M R square, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाएगा कि ये जो ऑब्जेक्ट है ये इतनी हाइट राइज करेगी। अब देखो जो ऑब्जेक्ट हमें दी हुई है वो कौन सी है, एक तो स्फीयर है सॉलिड स्फीयर और दूसरा है सॉलिड सिलेंडर। तो दोनों के लिए हम बातचीत कर लेते हैं। देखो स्फीयर के लिए तो ये आ जाएगा V square by two G one plus moment of inertia कितना होगा, खुद की एक्सिस के अबाउट होता है इसका moment of inertia two by five M R square, और अपॉन एम आर स्क्वायर से ये कैंसिल आउट होगा तो ये बचेगा इतना। फर्दर इसको सॉल्व करेंगे तो ये है V square by G seven by five, clear. और जब सिलेंडर के लिए बात करेंगे तो सिलेंडर में ये हो जाएगा V square by two G one plus, हाँ जी, I moment of inertia solid cylinder का M R square by two upon M R square, तो ये आ जाएगा वन बाय टू, तो ये हो जाएगा V square by two G into three by two, clear. तो हाइट का रेशो जो स्फीयर और सिलेंडर का आ जाएगा पुत्र, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास seven by five over three by two, तो फोर्टीन बाय फिफ्टीन ये रेशो इनकी हाइट का हो जाएगा। अगर ऑप्शंस देखें तो कोई ऑप्शन इसमें फोर्थ वाला जो है ये मैच कर रहा है, क्लियर। तो बेसिक अप्रोच रहेगी, काइनेटिक एनर्जी जो है वो पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, इसका यूज करना है हमने, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17। इसमें दिया हुआ है कि एक रेक्टेंगुलर सॉलिड बॉक्स है जिसकी लेंथ जो है वो 0.3 मीटर है, हॉरिजॉन्टली इसको अपन ने होल्ड करके रखा हुआ है with one of its side on edge of the platform of height 5 meter. When released, it slips off the table in very short time of 0.01 second, remaining essentially horizontal. The angle by which it would rotate when it hits the ground. तो बेटू इसमें देखो दो तीन पॉइंट्स हैं। जैसे एक तो ये है कि इसको रिलीज करेगा तो रिलीज करने के जस्ट बाद क्या होगा, एक एमजी यहाँ पर एक्ट करेगा, उस mg का टॉर्क आएगा इस पॉइंट के अबाउट, जिसकी वजह से ये रोटेट करना शुरू करेगा। अब एक तो ये है कि ड्यूरेशन बहुत छोटी दे दी और उसमें ऐसा बोल दिया कि आपको ये मानते हुए चलना है कि, अ, इसमें जो रॉड रह रही है वो हॉरिजॉन्टल रहेगी, ठीक है। तो अगर हम ये बात करते हैं कि इसके एंगुलर मोमेंटम का जो चेंज आ जाएगा वो टॉर्क dt के इक्वल आ जाएगा कुछ इस तरह से एंगुलर इंपल्स से। तो जो इसने बेटू एंगुलर मोमेंटम एक्वायर किया है आई ओमेगा, वो हो जाएगा इस पर लगने वाला टॉर्क है M G L by two और इंटू डी टी। डी टी हमें दे रखा है कितना, वन बाय हंड्रेड। तो यहां से हमें ये पता चलेगा कि इसकी एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा कितनी हो जाएगी। तो M L square by three इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा into omega equals to M G L by two hundred. तो एक एम एल कैंसिल आउट हो जाना है, यहां से हमें इसकी एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा पता चलेगी। तो बेटू ओमेगा देखो कितनी आ जाएगी, आ, इसको लिखेंगे हम three G by L into two hundred. अब देखो एल की वैल्यू भी हमें दे रखी है इसने कितनी, जीरो पॉइंट थ्री मीटर। तो वो वैल्यू जब यहां पुट कर रहे हैं तो zero point three metre into sorry zero point three metre इसकी लेंथ है, ये आ जाएगा three G upon zero point three into two hundred. तो बेटा जी एंगुलर वेलोसिटी हमें पता चल जाएगी कितनी हो जानी, एक तो जीरो यहां से गया, ये थ्री से थ्री गया और ये गया, तो एंगुलर वेलोसिटी आ जाएगी हाफ रेडियन पर सेकेंड, ठीक है। तो जस्ट इसको जैसे ही हमने रिलीज किया तो इस mg के टॉर्क की वजह से, mg के टॉर्क की वजह से इसके पास एंगुलर वेलोसिटी आएगी और उस एंगुलर वेलोसिटी से अब ये नीचे गिरना शुरू करेगा। फिर हमसे ये पूछा गया है कि जब ये ग्राउंड पर हिट करता है तो कितना एंगल रोटेट कर चुका है। अब देखो जैसे ही ये रॉड यहां से हमने रिलीज की तो इसका सेंटर ऑफ मास जाएगा नीचे और सेंटर ऑफ मास के अबाउट ये एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट कर रही है। अब जैसे ही ये रिलीज होने के बाद का मोशन है तो सिर्फ एक फोर्स लग रहा है mg और वो इस पर यहीं लग रहा है। इस mg का टॉर्क जीरो है। इस सेंटर ऑफ मास के अबाउट जब रोटेशन हो रहा है, एक बार तो स्टार्टिंग में यहां से इसके अबाउट रिलीज किया था तो इसके अबाउट रोटेट हुआ, उसके बाद इसका एंगुलर मोमेंटम, सॉरी हाँ एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट रहेगा, टॉर्क जो है mg का वो जीरो आ जाएगा, तो ये इस कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट करता रहेगा। ट्रांसलेशन मोशन की बात करें तो ये h हाइट नीचे गिर रहा है जो फाइव मीटर दिया हुआ है, कितना टाइम लगेगा वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं यहां से, और उतने टाइम में जो एंगल कवर करेगा थीटा वो ओमेगा टी के इक्वल हो जाएगा। तो यहां वाला time second equation of motion use कर रहे हैं, F S equals to U T plus half A T square.
हाँ जी, तो टी आ जाएगा 1 सेकेंड। ठीक है, एंगुलर वेलोसिटी कितनी है, हाफ रेडियन पर सेकेंड, तो जो एंगल कवर करेगा वो आ जाएगा 0.5 रेडियन के इक्वल। क्लियर? तो ऑप्शन देख लेते हैं हम इसमें। ऑप्शन इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है 0.5 रेडियन, वो करेक्ट मैच कर जाएगा इसमें। ठीक है जी, तो ये अप्रोच आप ध्यान रखेंगे। इसमें बस ये कुछ एक पॉइंट दे रखे हैं कि एक तो ये है कि एसेंशियली हॉरिजॉन्टल रह रहा है का मतलब कि सेंटर ऑफ मास फिर यहाँ तक जाना है, वो हमने अप्रोक्सीमेटली 5 मीटर ही मानना है। और इस शॉर्ट ड्यूरेशन में जो mg का टॉर्क लग रहा है उसकी वजह से ये एंगुलर वेलोसिटी एक एक्वायर कर रहा है और उसके बाद वो कांस्टेंट रहेगी because centre of mass के अबाउट ही उसने रोटेट करना है। क्लियर? चलिए जी, नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें क्वेश्चन नंबर 18 दिया हुआ है। इसमें है a stationary horizontal disc is free to rotate about its axis. Horizontal disc है, स्टेशनरी है, यानी कि एक्सिस ऑफ रोटेशन इसका फिक्स और इस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर सकती है। When torque is applied on it, its kinetic energy as a function of theta, where theta is the angle by which it has rotated, is given as k theta square. तो बेटू जो काइनेटिक एनर्जी है इसकी वो k theta square के इक्वल है और हमें पता है काइनेटिक एनर्जी होती है half I omega square. If moment of inertia is I, then angular acceleration of the disc. तो एंगुलर एक्सेलरेशन की बातचीत कर रहा है। बेटू हमें पता है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट करे तो इसका जो एंगुलर एक्सेलरेशन है टाइम के साथ वेरिएशन आएगा, तो इसको हम d omega by d t लिखेंगे। और अगर एंगल के साथ रिलेशन आ जाएगा तो ये होगा omega into d omega by d theta के इक्वल। ये आ जाएगा omega into d omega by d theta. तो वेरिएशन थीटा के साथ दिया हुआ है तो हम उसी पे जाएं तो ज्यादा इजी हो जाएगा। इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट कर लो बस, थीटा के रिलेटिव डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आ जाएगा टू के थीटा, यहां से आएगा हाफ आई कांस्टेंट है, ये हो जाएगा two omega d omega by d theta. तो ये टू तो इससे चला जाएगा, हमारे पास रिजल्ट बचेगा two k theta equals to I into ये वैल्यू क्या है अल्फा के इक्वल आ जाएगी। तो अल्फा कितना आ जाएगा two k theta by I, which is second option. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा इसमें, question number 19। The following bodies are made to roll up without slipping, pure rolling हो रही है। The same incline plane from horizontal plane. एक तो रिंग है जिसका रेडियस आर है, solid cylinder R by two और solid sphere R by four radius का है। In each case the speed of centre of mass at bottom of incline is same, the ratio of maximum heights. तो ये सेम क्वेश्चन आ जाएगा जो भी हमने सॉल्व किया था पिछली सिचुएशन में। ये था कि स्फीयर और सिलेंडर की बात चल रही थी, यहाँ पर अब तीन एलिमेंट्स हैं, और ये दिया हुआ है कि इनका रेडियस जो है वो अलग-अलग है, रेडियस अलग-अलग आ जाएगा। चलिए हम देखते हैं इसमें जो रेशो आएगा वो क्या आ जाएगा। इन जनरल पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं कि ये इंक्लाइन प्लेन पर इसने ऊपर की तरफ जाना है, यहाँ इसकी स्पीड v है, एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है, ठीक है ना। इसने हमें ये दिया हुआ है कि विदाउट स्लिपिंग इन्होंने रोल करना है, तो बिना स्लिपिंग के रोल करते हुए जाएंगे तो कुछ टाइम बाद जब ये यहाँ पहुंचते हैं तो इसकी स्पीड जीरो हो जाएगी, एंगुलर वेलोसिटी भी जीरो हो जाएगी, हाइट राइज कर रहे हैं h। तो half I omega square plus half M V square, इसकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो कन्वर्ट हो रही है पोटेंशियल एनर्जी में। तो यहां से देखो ओमेगा को तो लिखा हमने v by are, तो ये आ जाएगा हमारे पास v square by two I by R square plus M equals to M G H. तो बेटू यहां से हम एच सॉल्व कर सकते हैं। एच जो आ जाएगा वो कितना होगा, एच हो जाएगा v square by two g और m को यहां डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा one plus I by M R square. I moment of inertia है किसी गिवन ऑब्जेक्ट का जिसका रेडियस है आर। अब देखो क्वेश्चन में हमें ये दे रखा है कि रिंग है आर रेडियस का, सिलेंडर है आर बाई टू रेडियस का और स्फीयर है आर बाई फोर रेडियस का। अब जो भी ऑब्जेक्ट है उसके करस्पॉन्डिंग रेडियस तो चेंज होता रहेगा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी चेंज होता रहेगा। तो हम रिंग के लिए सबसे पहले तो देखो moment of inertia M R square है और अपॉन एम आर स्क्वायर, तो मैं I by M R square का रेशो कैलकुलेट कर रहा हूं भाई। रिंग के लिए ये हो जाएगा वन। दूसरा एलिमेंट क्या है, सॉलिड सिलेंडर है, तो सॉलिड सिलेंडर के लिए I by M R square का रेशो कितना होगा, तो moment of inertia solid cylinder का हो जाएगा M R square by two upon M R square. अब बेटा जी आर की जगह हम यहां क्या पुट करेंगे, आर बाई टू पुट कर लें, और वो दोनों जगह जाएगा तो कैंसिल आउट ही होना है, तो ये वैल्यू इसके लिए आ जाएगी हाफ। और सिमिलरली जो तीसरा एलिमेंट है वो हमें दिया हुआ है सॉलिड स्फीयर, तो सॉलिड स्फीयर के लिए जब देखेंगे तो I by M R square का रेशो कितना हो जाएगा, two by five M R square upon M R square, तो ये रेशो आ जाएगा। ठीक, अब हाइट्स इनके करस्पॉन्डिंग देख लेते हैं। रिंग के लिए तो हाइट जो आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, V square by two G, One plus one two. Cylinder के लिए ये कितनी आ जाएगी, V square by two G, one plus half यानी कि थ्री बाय टू। और स्फीयर के लिए ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा V square by two G, one plus two by five, तो ये आ जाएगा अपने पास सेवन बाय फाइव। तो रेशो की बात कर रहा है तो रिंग, सिलेंडर और स्फीयर का जो रेशो हो जाएगा, तो एक काम कर लेते हैं, टेन से इसको मल्टीप्लाई कर लें तो रेशो अपने पास क्लियर कट आ जाएगा। फिर ट्वेंटी, इसका आ जाएगा फिफ्टीन और इसका आ जाएगा फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में दिया हुआ है कि a thin smooth rod of length L mass M is rotating freely with angular velocity omega naught about an axis perpendicular to the rod and passing through the center. ठीक है, तो m मास L लेंथ की एक रॉड है जो इसके अबाउट कुछ ऐसे रोटेट कर रही है। एंगुलर वेलोसिटी इसकी दे रखी है हमें ओमेगा नॉट। उसके बाद दिया हुआ कि two beads of mass m and negligible size are at centre of the rod initially. तो इस रॉड के सेंटर पर यहाँ कहीं दो बीड्स हैं जिनका मास नेग्लिजिबल है, ठीक है, और सॉरी मास एम है, साइज नेग्लिजिबल है इनका। The beads are free to slide along the rod. तो ये बीड्स जो हैं ये ऐसे इसके अलोंग स्लाइड कर रहे हैं। Angular velocity of the system when the beads are at opposite ends of the rod. तो बेटू ऐसा है कि जब हम इस रॉड की बात करेंगे कि ये रोटेट कर रही है तो रिंग्स जो हैं वो बाहर की तरफ स्लाइड करना शुरू करेंगे। बाहर जब ये स्लाइड करना शुरू करेंगे तो किसी ऐसे मोमेंट पर बातचीत हो रही है जब ये रिंग्स स्लाइड करने के बाद जस्ट आउटर एज पर पहुंच जाएंगे। उस इंस्टेंट पर आपसे पूछा है कि इस रॉड की जो एंगुलर स्पीड है वो कितनी होगी जब रिंग यहां पहुंच चुके हैं। तो देखो इस सिस्टम में <clears throat> कोई भी एक्सटर्नल टॉर्क तो आ नहीं रहा, एक्सटर्नल टॉर्क नहीं आ रहा तो सिस्टम का एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहेगा। अब देखना एक बार डाटा जो दिया हुआ है वो ये है कि इस रॉड का मास m और लेंथ L है और जो बीड्स हैं इनका मास है स्मॉल m। तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम को हम क्या लिखेंगे, इनिशियल एंगुलर मोमेंटम आ जाएगा सिर्फ रॉड के लिए M L square by twelve into omega naught, क्योंकि ये दोनों का मोमेंट ऑफ इनर्शिया जीरो रहना है। फाइनल जो एंगुलर मोमेंटम लिखेंगे वो कितना आएगा, तो फाइनल एंगुलर मोमेंटम बेटा देखो इस रॉड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया M L square by twelve plus दोनों पार्टिकल्स का भी लिखना पड़ेगा। एक पार्टिकल के लिए हम लिखेंगे एम एल बाई टू का होल स्क्वायर, तो ये आ जाएगा M L square by four. ऐसे दो पार्टिकल्स हैं तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इतना इनटू एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा, ये आ जाएगा फाइनल एंगुलर मोमेंटम। कंपेयर कर लो दोनों को, इक्वेट कर दो, तो ये आएगा M L square by twelve into omega naught equals to M by twelve plus small m by two L square omega. तो फर्दर इसको और सॉल्व कर लेते हैं। देखो एक तो एल स्क्वायर तो कैंसिल आउट कर दो, m omega naught by twelve, और यहां से भी हम इसको लिख सकते हैं ये। अब ये ट्वेल्व भी कैंसिल आउट हो गया तो फाइनली जो ओमेगा बचेगा उसकी वैल्यू हमारे पास सॉल्व होके आ जानी है। तो ओमेगा आ जाएगा बेटू omega naught into m over m plus six m. ठीक है जी, तो एक बार हम इसमें ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा मैच करेगा। M naught omega upon m plus six m, तो जो सेकंड ऑप्शन आ जाएगा वो इसका करेक्ट मैच हो जाएगा। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें दिया हुआ है कि moment of inertia of a body is given about a given axis is 1.5 kg meter square. Initially the body is at rest. ठीक है, in order to produce a rotational kinetic energy of 1200 joule, the angular acceleration of 20 radian per second square must be applied for the axis for a duration. तो कितने टाइम तक ये एक्सेलरेशन होना चाहिए ताकि इसकी काइनेटिक एनर्जी इतनी हो जाए? एक बेसिक क्वेश्चन है। देखो काइनेटिक एनर्जी हमें दे रखी है 1200 जूल और हमें ये पता है कि ये हाफ आई ओमेगा स्क्वायर के इक्वल होता है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया 1.5 गिवन है, तो देखना ये आ जाएगा कितने पर, 400 पर। तो ओमेगा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 20 इंटू टू, फोर्टी रेडियन पर सेकेंड। बात समझ में आ गई? तो जो ओमेगा है ये 40 रेडियन पर सेकेंड आ गया। अब इसने बोला हुआ है कि रेस्ट से स्टार्ट करके 20 रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन, एंगुलर एक्सेलरेशन है, तो omega equals to omega naught plus alpha into T. तो टी की वैल्यू बेटा जी 2 सेकेंड्स के इक्वल आ जाएगी। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास दिया हुआ है कि एक पार्टिकल है जिसका मास m है and it is moving along a trajectory given by this x equals to x naught plus a cos omega 1t, y equals to y naught plus b sin omega 2t. The torque acting on the particle about the origin at t equals to 0. तो ओरिजिन के अबाउट टॉर्क चाहिए। हमें ये पता होता है कि जी टॉर्क जो होता है किसी पॉइंट के अबाउट वो होता है आर क्रॉस एफ। जो टॉर्क की वैल्यू होती है वो आर क्रॉस एफ के इक्वल होती है। तो आर वेक्टर तो चलो हम यहां से बता सकते हैं कि जो आर वेक्टर आ जाएगा, हाँ जी कितना होगा ये, ये हो जाएगा x naught plus A cos omega one t i cap plus y naught plus B sine omega two t j cap. तो आर वेक्टर तो हमें पता है, एक बार फोर्स वेक्टर का भी पता करना पड़ेगा। फोर्स वेक्टर कहां से आएगा, तो पोजीशन वेक्टर पता है, इसको दो बार डिफरेंशिएट करें तो एक्सेलरेशन आएगा, और मास m से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर हमारे पास फोर्स आ जाएगा। तो उसी अप्रोच पर जा रहे हैं बेटू, आर वेक्टर को हमने डिफरेंशिएट किया तो वेलोसिटी मिलेगी। हाँ जी, तो इसमें एक्स नॉट कांस्टेंट है, ये आ जाएगा ए कॉस का आ जाएगा minus sine omega one t into omega one i cap plus, यहां डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये आ जाएगा b omega two cos omega two t j cap में, ठीक है। और एक बार फर्दर इसको डिफरेंशिएट करते हैं तो हमें एक्सेलरेशन पता चल जाएगा। एक्सेलरेशन वेक्टर आ जाएगा बेटू, इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा minus A omega one square cos omega one t i cap में, और यहां से कितना आ जाएगा minus B omega two square sine omega two t j cap में। एम से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें फोर्स पता चल जाएगा। अब देखो एक बार क्वेश्चन पर वापस जाते हैं। क्वेश्चन में हमें ये दिया हुआ है कि t इक्वल टू जीरो पर इसको टॉर्क चाहिए। T इक्वल टू जीरो पर हम r और f लिख के फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं उसका। तो t इक्वल्स टू जीरो पर पोजीशन वेक्टर कितना हो जाएगा वो यहां से पता चलेगा। देखो t इक्वल टू जीरो पुट करेंगे तो cos ओमेगा t हो जाएगा वन, तो हमारे पास ये वैल्यू बचेगी x naught plus A i cap, और t इक्वल टू जीरो पर साइन ओमेगा t हो जाएगा जीरो, तो प्लस में बचेगा y naught j cap. Clear. फिर दूसरा फोर्स वेक्टर लिखना है हमने, वो आ जाएगा मास इंटू एक्सेलरेशन, और t इक्वल टू जीरो पर बातचीत कर रहा है तो देखो t इक्वल टू जीरो पर ये वाला फैक्टर तो जीरो हो जाएगा और cos ओमेगा t वाला हो जाएगा वन, तो फोर्स आ जाएगा हमारे पास minus m A omega one square i cap. ठीक है जी। अब इसका क्रॉस प्रोडक्ट चाहिए तो टॉर्क जो है t इक्वल्स टू जीरो पर वो कितना आ जाएगा r क्रॉस f, तो आई कैप वालों का तो क्रॉस प्रोडक्ट वैसे जीरो हो जाएगा, ये j क्रॉस i है जो कि माइनस के हो जाएगा और एक माइनस यहाँ और लगा हुआ है, तो फाइनली हमारे पास आ जाएगा m A omega one square y naught, और डायरेक्शन क्या हो जाएगी इसकी, के कैप। डिटर्मिनेंट मेथड पे जाना है, आप उससे भी सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो जो आंसर इसमें आ जाएगा वो M A omega square y, M A omega one square y k cap. तो फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट मैच करेगा। ठीक है जी, चलिए next question. A thin disc of mass m, radius r has mass per unit area. तो इसका जो सरफेस मास डेंसिटी है वो हमें दे रखी है K R square, where r is distance from its center and its moment of inertia about an axis going through its center of mass and perpendicular to its plane. तो बेटू ये सेम क्वेश्चन है जो अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था, ऑलमोस्ट uh, बस डाटा थोड़ा सा चेंज है, बाकी सब कुछ सेम ही है इसमें। तो देखना ये बोल रहा है कि एक डिस्क है जो खुद की एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रही है, क्लियर। इसका मास m है, रेडियस r है, और जो मास डेंसिटी है ना वो चेंज हो रही है, वो वेरी कर रही है इसकी पोजीशन के साथ। ठीक है, तो यहां से हम एक एलिमेंट मानेंगे आर डिस्टेंस पर डी आर थिकनेस का, उस एलिमेंट का जो मास होगा वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा सिग्मा इंटू उसका एरिया। तो सिग्मा हमें दे रखा है के आर स्क्वायर, और इस एलिमेंट का जो एरिया आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, two pi R D R के इक्वल। ठीक है जी, तो जो डी एम हमारे पास आएगा ये आएगा two pi K R cube D R के इक्वल। कोई इशू यहां तक नहीं है। एक बार हम टोटल मास कैलकुलेट कर लेते हैं, उसके बाद मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट कर लेंगे। तो टोटल मास चाहिए तो ये आ जाएगा इसका integration two pi K R cube D R from zero to capital R. हाँ जी, कितना आ जाएगा ये, ये है टू पाई के और R raise to power four by four. तो बेटा इसका जो मास आ जाएगा, मास आ जाएगा इसका pi K R raise to power four by two के इक्वल। क्लियर। नेक्स्ट हमारा एम है इसमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करने का। तो इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, पहले तो एलिमेंट का देखेंगे कितना आ जाएगा। एलिमेंट एक रिंग मान के चल रहे हैं तो इस रिंग का moment of inertia M R square हो जाएगा। तो ये है D M R square. D M कितना है, वैल्यू पुट कर दो two pi K R cube D R. तो आर क्यूब था, स्क्वायर ये आ जाएगा, ये हो जाएगा R raise to power five. तो जो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा बेटू वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा इसका इंटीग्रेशन, तो two pi K integration of R raise to power five D R zero से आर तक, जीरो से आर तक ये हो जाएगा। तो कितना R raise to power five का इंटीग्रेशन हो जाएगा, R raise to power six by six. तो बेटू जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो कितना हो जाएगा, पाई के R raise to power six by three, और उसमें भी देखो सिक्स को भी हमने कुछ ऐसा लिख दिया। इसके पीछे बस लॉजिक ये है कि पाई के आर रेज टू पावर फोर को हम क्या लिख सकते हैं, टू एम लिख सकते हैं। तो फाइनली मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा two M R square by three. Clear? तो हम अलग से टोटल मास जो एम दिया हुआ है उसको पहले के और आर की टर्म्स में कैलकुलेट करते हैं और उसके बाद फिर मोमेंट ऑफ इनर्शिया है उसकी कैलकुलेशन करते हैं। तो जो आंसर आ जाएगा वो two by three M R square. Second option correct match करेगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24। इसमें दिया हुआ है कि two coaxial discs having moment of inertia I one and I one by two are rotating with respective angular velocities omega 1 and omega 1 by 2 about their common axis. They are brought in contact with each other and thereafter they rotate with common angular velocity. ठीक है। If EF and EI are final and initial energies, then change in energy आपसे पूछा गया है कितना होगा। तो देखो बेटू, इसमें जो बेसिक अप्रोच हमारी रहेगी वो क्या है, एक disc moment of inertia I one ये रोटेट हो रही है एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा वन से। दूसरी हमारे पास डिस्क है I two moment of inertia है और ये रोटेट हो रही है एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा टू से। अब हमने इन दोनों को कांटेक्ट में लेके आना है। जैसे इन दोनों को हम कांटेक्ट में लेके आएंगे तो ये डिस्क जो रोटेट कर रही थे ऐसे एक दूसरे के रिलेटिव फ्रिक्शन के टॉर्क की वजह से एक की एंगुलर वेलोसिटी बढ़ेगी, दूसरे की कम हो जाएगी। ठीक है, पर वो जो टॉर्क है वो इंटरनल है, तो इस सिस्टम का जो एंगुलर मोमेंटम है वो कंजर्व रहेगा। जैसे ही ये दोनों डिस्क हम कांटेक्ट में लेके आते हैं तो फाइनली ये angular velocity suppose omega acquire करते हैं, तो फाइनल एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है, तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम और फाइनल एंगुलर मोमेंटम हम इक्वेट करेंगे। तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम है I one omega one plus I two omega two, ये किसके इक्वल होना चाहिए, फाइनल एंगुलर मोमेंटम। तो बेटा एंगुलर इसका moment of inertia I plus I by two है, तो फाइनली ये जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा ये हो जाएगा three I by two, I one है ये, और लेट अस सपोज कि एंगुलर वेलोसिटी है ओमेगा। करें सॉल्व इसको, ये आ जाएगा five by four I one omega one equals to three by two I one omega. तो ओमेगा की वैल्यू पता चल जाएगी। हाँ जी, I one गया एक तो ये टू पर जाएगा, टू बचेगा और ये आ जाएगा five by six omega one. कोई इशू यहाँ तक नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट एम है हमने काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करनी है। इनिशियल एनर्जी जो है वो है हाफ आई ओमेगा स्क्वायर एक के लिए plus half I omega square यानी कि ओमेगा वन बाई टू का होल स्क्वायर दूसरे के लिए। तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एट और इधर से है टू। हाँ जी, तो half I omega one square into one plus one by eight, तो ये आ जाएगा नाइन बाई एट, ठीक है ना। फाइनल जो काइनेटिक एनर्जी आएगी फिर वो कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी हाफ इंटू इसका moment of inertia three I by two into angular velocity का square which is twenty five by thirty six omega square. तो इसमें भी वही हाफ आई ओमेगा स्क्वायर अगर हम कॉमन लेते हैं तो बचेगा क्या, एक तो ये थ्री जाएगा ट्वेल्व पर, है ना, और ये आ जाएगा twenty five by twenty four. बात समझ में आ गई आपको? तो जो final energy minus initial energy आएगा वो वैल्यू आ जाएगी half I omega square into twenty five by twenty four minus nine by eight. तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो twenty seven by twenty four हो जाएगा, तो minus two by twenty four minus one by twelve, तो ये आ जाएगा minus one by twenty four I one omega one square. एक बार कैलकुलेशंस आप देख लीजिएगा, तो जो आंसर हमारे पास आएगा वो कितना होना चाहिए इसका, इसका आंसर आ जाएगा फोर्थ वाला बेटा जी, ठीक है, ट्वेंटी फोर्थ का जो फोर्थ आंसर है वो मैच कर जाएगा। तो अप्रोच बिल्कुल इजी है, एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन है और उसके बाद फिर फाइनल और इनिशियल एनर्जी हम कैलकुलेट करके उनका डिफरेंस देख रहे हैं बेसिकली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 25 और इसमें दिया हुआ है a solid sphere of mass m radius r is divided into two unequal parts. ठीक है, first part has mass of seven m by eight, तो इसका मतलब दूसरे वाले का कितना हो जाएगा एम बाई एट, क्योंकि टोटल कितना है एम है। Is converted into uniform disc of radius two r. ठीक है, अच्छा एक तो एम मास आर रेडियस का स्फीयर है, उसको डिस्क में कन्वर्ट कर दिया जिसका मास है सेवन एम बाई एट और रेडियस इसका कितना दे रखा है हमें, रेडियस दे रखा है इसका टू आर, ठीक है जी। और दूसरा जो मास आ जाएगा, मैं कह रहा हूं कि वो m minus seven m by eight है, जो कि एम बाई एट के इक्वल होगा। इसका बेटा जी क्या किया है, इसका the second part is converted into a uniform solid sphere, ठीक है, इसको सेकंड वाले को एक स्फीयर में कन्वर्ट कर दिया है, ओके। अब दिया हुआ है कि let I one be the moment of inertia of the disc and I two be the moment of inertia of new sphere, तो ratio of I one by I two इसको चाहिए। तो I one तो यहां से डायरेक्ट पता चल रहा है कितना हो जाएगा, M R square by two होता है, तो ये आ जाएगा seven by eight M two R का स्क्वायर बाई टू। तो I one आ जाएगा बेटा जी सेवन, यहां से देखना ये <clears throat> एम आर स्क्वायर, तो फोर तो ये रहा और सिक्सटीन डिवीजन में है, तो ये आ जाएगा seven by four M R square. Clear. अब हम बात करते हैं इस स्फीयर की। देखो जो बड़ा वाला स्फीयर है वो uniform sphere M mass R radius का है, तो उसकी डेंसिटी कितनी हो जाएगी, उसकी डेंसिटी हो जाएगी total mass upon four by three pi R cube. हमें इस छोटे वाले का मास पता है तो डेंसिटी तो इसकी भी सेम रहेगी, इससे हम इसका रेडियस कैलकुलेट कर सकते हैं। एक बार रेडियस पता चल जाएगा तो फिर मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी लिख देंगे। हाँ जी, चलिए इसका मास जो है वो एम बाई एट है, किसके इक्वल हो जाएगा, डेंसिटी इनटू इसका वॉल्यूम। तो एक तो एम से एम कैंसिल आउट हो जाएगा, फोर बाई थ्री पाई से four by three pi cancel out हो जाएगा, ये बचेगा one by eight equals to R cube by R cube. तो आर क्यूब के इधर ले जाओ, आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आर बाई टू। तो जो छोटा वाला स्फीयर है बेटा जी ये आर बाई टू रेडियस का होगा। इतना पॉइंट समझ में आता है आपको। चलिए नेक्स्ट, अब इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो आई टू है वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा two by five M R square. M कितना, एम बाई एट और आर स्क्वायर मतलब आर बाई टू का स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा, देखो आई टू हो जाएगा एम आर स्क्वायर, ये टू उससे जाएगा सिक्सटीन फाइव एटी, ये लो। I one by I two हमसे पूछा गया है, तो I one by I two की वैल्यू कितनी होगी, I one है seven by four M R square और ये है M R square by eighty, तो ये हो जाएगा बेटा seven by four into eighty, twenty और ये सेवन, तो ये आ जाएगा वन फोर्टी के equal. I one by I two का जो रेशो होगा वो वन फोर्टी के इक्वल आ जाना है। तो जो इसका सेकंड ऑप्शन आ जाएगा देखो वो करेक्ट मैच करेगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसमें दिया हुआ है आपको the time dependence of the position of a particle of mass two K G is given by this. Position दे रखी है, इसका एंगुलर मोमेंटम चाहिए with respect to origin at two seconds. तो एंगुलर मोमेंटम हमें पता है किसी भी पार्टिकल का किसी पॉइंट के अबाउट चाहिए होता है तो वो होता है एम आर क्रॉस वी, ठीक है। तो पोजीशन वेक्टर और जो वेलोसिटी वेक्टर है इनका क्रॉस प्रोडक्ट हमें चाहिए होगा कौन से टाइम पर, t equals to two seconds पर। तो सबसे पहले देखो पोजीशन वेक्टर दिया हुआ है, वहां से हम वेलोसिटी वेक्टर कैलकुलेट कर सकते हैं। पोजीशन वेक्टर है two i cap minus three t square j cap, तो वेलोसिटी वेक्टर कितना हो जाएगा इसका differentiation with respect to time, तो ये आएगा two i cap minus six t j cap. Bittu कौन से टाइम पर बात कर रहा है, टू सेकेंड पर। टू सेकेंड्स पर at t equals to two seconds position vector कितना होगा, तो यहां वैल्यू पुट करो, ये आ जाएगा four i cap minus twelve j cap, ठीक है। और जो वेलोसिटी आ जाएगी टू सेकेंड्स पर ये आ जाएगी two i cap minus twelve j cap. Mass हमें पता है इसका टू किलोग्राम दिया हुआ है और एंगुलर मोमेंटम चाहिए इसका, ठीक है। तो एंगुलर मोमेंटम आ जाएगा एम आर क्रॉस वी. तो एक बार आर क्रॉस वी देख लें पहले, डिटर्मिनेंट मेथड यूज कर लेते हैं उसके लिए। तो आर क्रॉस वी की जो वैल्यू आ जाएगी वो कैलकुलेट कर लेते हैं। हम्म, ये है फोर माइनस ट्वेल्व जीरो, ये है टू माइनस ट्वेल्व जीरो। तो वैल्यू देखो आई कैप में भी जीरो है, जे कैप में भी जीरो है, तो ये बचेगा के कैप के साथ कितना, माइनस फोर्टी एट और माइनस माइनस प्लस ट्वेंटी फोर। तो आर क्रॉस वी जो आ जाएगा ये आएगा माइनस ट्वेंटी फोर के कैप, और हमें चाहिए एम आर क्रॉस वी। तो जब हम मास से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास इसमें आंसर मैच कर जाएगा बेटा जी, आ, वो आ जाएगा एंगुलर मोमेंटम, इसको टू टाइम्स कर दो तो कितना आ जाएगा minus forty eight k cap. Second option इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिक, आ, कुछ काइनेमेटिक्स वाले रिलेशन यूज करके और उसमें रोटेशन की डिस्कशन की बात करता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27। इसमें दिया हुआ है कि एक मेटल कॉइन है जिसका मास 5 ग्राम है, रेडियस 1 सेंटीमीटर है, is fixed to a thin stick AB of negligible mass. The system is initially at rest, constant torque that will make the system to rotate about AB at 25 rotations per second in 5 second. तो देखो टॉर्क चाहिए, torque equal to I alpha. तो एक तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें इस डिस्क का पता होना चाहिए और दूसरा एंगुलर एक्सेलरेशन पता होना चाहिए। तो दोनों अलग-अलग तरीके से हम कैलकुलेट करेंगे। एंगुलर एक्सेलरेशन तो आ जाएगा काइनेमेटिक्स वाले पार्ट से कि रेस्ट से स्टार्ट करना है, ओमेगा नॉट जीरो हो जाएगा इसके लिए। टाइम 5 सेकंड्स के बाद इसकी जो एंगुलर वेलोसिटी आती है बेटू वो कितनी आ जाएगी, 25 रोटेशंस पर सेकंड है ये, तो इंटू 2 पाई करना पड़ेगा ताकि ये रेडियन पर सेकंड में हमारे पास वैल्यू आ जाए। ये है 50 पाई रेडियन पर सेकंड। तो फर्स्ट इक्वेशन यूज करेंगे तो ये आ जाएगा omega equals to omega naught plus alpha into T. तो बेटा जी अल्फा आ जाएगा 10 पाई रेडियन पर सेकंड स्क्वायर। एक तो हमारे पास अल्फा पता चल गया, दूसरा हमें कैलकुलेट करना है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो देखो एक डिस्क है जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया खुद के सेंटर से पास होने वाली एक्सिस और प्लेन के परपेंडिकुलर जो है उसके अबाउट होता है M R square by two. फिर परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम यूज करेंगे तो हमें इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता चलेगा, M R square by four हो जाएगा। और फर्दर फिर पैरेलल एक्सिस थ्योरम यूज करते हैं तो ए बी के अबाउट जो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा बेटू वो कितना हो जाएगा, ए बी के अलोंग जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा वो आ जाएगा I C M plus M D square. तो ये हो गया five by four M R square के इक्वल। क्लियर। मास और रेडियस हमें दिया हुआ है, मास है इसका 5 ग्राम और रेडियस है 1 सेंटीमीटर। तो वैल्यू पुट कर लेते हैं, ये आ जाएगा फाइव बाय फोर, मास है 5 ग्राम और रेडियस है 1 सेंटीमीटर, इसका स्क्वायर। क्लियर। तो देखो बेटा जी आ जाएगा twenty five by four into ten raise to power four और थ्री सेवन, ये है किलोग्राम मीटर स्क्वायर में। अब टॉर्क चाहिए तो torque equal to I alpha, multiply कर लो इसको, तो ये आ जाएगा हमारे पास ten pi into twenty five by four, तो which is twenty five by four pi into ten raise to power minus six kilogram न्यूटन मीटर में डायरेक्ट आ जाएगा ना ये। तो जो टॉर्क की वैल्यू आ रही है वो आ रही है हमारे पास 25 बाई फोर, ठीक है, और into pi into ten raise to power minus six newton metre. तो एक बार ऑप्शंस देखें कोई मैच कर रहे हैं इसमें तो। तो थोड़ा सा कैलकुलेशन में जाते हैं। चलो ये आ जाएगा 25 3.14 upon four into ten raise to power minus six. हाँ जी, तो ये आ जाएगा 75 से थोड़ा सा ज़्यादा, और डिवाइड करेंगे तो वो 19 point something into ten raise to power minus six. तो अप्रोक्सीमेटली देखेंगे तो बेटा जी 1.9 point nine into ten raise to power minus five के अराउंड आंसर आएगा। सेकंड आंसर जो है इसका, इसमें भी देखो दिया हुआ है कि क्लोज टू, तो अप्रोक्सीमेटली जो आंसर आ जाएगा वो two into ten raise to power minus five newton metre newton metre के इक्वल आना चाहिए। क्लियर? चलिए नेक्स्ट इसमें देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28। इसमें दिया हुआ है कि एक सर्कुलर डिस्क है जिसका रेडियस बी है और has a hole of radius a at its centre. If the mass per unit area is sigma naught by r, radius of gyration of the disc about its axis passing through the center. तो ठीक है, हमें ये पता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट है सेंटर से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम आई मानते हैं तो उसके अबाउट जो रेडियस ऑफ गायरेशन के है तो उसका रिलेशन हो जाएगा I equals to M K square. तो ये जो गिवन ऑब्जेक्ट है, सबसे पहले तो हमें इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना पड़ेगा। ठीक है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। इसकी जो linear mass surface mass density है वो है सिग्मा नॉट बाय are, यानी कि आर के साथ चेंज हो रही है। तो इसको एक बार सॉल्व करके देख लेते हैं हम। हम एक एलिमेंट मान लेते हैं यहां से आर डिस्टेंस पर डी आर थिकनेस का, वही कैलकुलेशन की अप्रोच तो सेम ही चल रही है। तो सबसे पहले तो इस एलिमेंट के लिए हम मास लिखेंगे, वो आ जाएगा इसका सिग्मा इंटू एरिया, जो कि sigma naught by R into area कितना है बेटू, two pi R D R के इक्वल। ठीक है, तो डी एम की वैल्यू आ जाएगी two sigma naught pi into D R. अब ये जो एलिमेंट है, इस एलिमेंट को एक रिंग बोलेंगे तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा डी एम आर स्क्वायर। हाँ जी, two sigma naught pi D R into R square, ये हो जाएगा इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जब हम total moment of inertia calculate करेंगे तो वो इंटीग्रेशन से आ जाएगा two sigma naught pi R square D R. बेटू आर का वेरिएशन कहां से कहां तक जाएगा, ए से लेकर बी तक जाना चाहिए, तो ये वैल्यू वेरी करेगी ए से बी तक। हाँ जी, कितना हो जाएगा? Two sigma naught pi r cube by three, और लिमिट पुट करेंगे तो ये आएगा b cube minus a cube. तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें पता चल गया। दूसरा है कि इसको एम के स्क्वायर के इक्वल पुट करना है, तो उसके लिए एम कैलकुलेट करना पड़ेगा। एम यहां से कैलकुलेट कर सकते हैं। देखो जो इसका टोटल मास आ जाएगा वो आ जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ डी एम, और फिर से वही बात है कि आर का वेरिएशन कहां से कहां तक जा रहा है, ए से बी तक, तो ये आएगा two sigma naught pi b minus a, two sigma naught pi b minus a इसकी वैल्यू आ जाएगी। और अब हमने इसको क्या करना है पुत्र, कंपेयर कर देना। अभी हमें आई भी पता है, एम भी पता है, तो I equals to m के स्क्वायर के इक्वल पुट कर लेते हैं। तो आई है two sigma naught pi by three b cube minus a cube equals to, mass कितना आ गया इसका, two sigma naught pi b minus a और इंटू के स्क्वायर। ये लो जी, अब इसको सॉल्व कर लो और हमारे पास के पता चल जाएगा। हाँ जी, तो एक तो देखो सिग्मा नॉट पाई जो है वो कैंसिल आउट हो गया और टू भी कैंसिल आउट हो गया। अच्छा, b cube minus a cube को b minus a into b square plus a square plus a b लिख दें, तो उससे क्या हो जाएगा, वो b minus a भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ये बचेगा के स्क्वायर। तो फाइनली के कितना आ जाएगा, square root of a square plus b square plus a b by three. Clear? तो चलिए इसके ऑप्शंस देख लेते हैं हम। A square plus b square plus a b by three, तो जो सेकंड ऑप्शन है वो इसका <clears throat> करेक्ट मैच हो जाएगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 इसमें दिया हुआ है कि एक यूनिफॉर्म रॉड है जिसकी लेंथ एल है, is being rotated about a horizontal plane with constant angular speed about an axis passing through one of its ends. If the tension generated in the rod due to rotation is Tx at distance x from the axis, तो which of the graphs depicts it most closely? चलो सबसे पहले तो टेंशन कैलकुलेट करते हैं। एक रॉड है, इसको रोटेट करवा रहा है कुछ इस तरीके से एक एंड से। हम यहाँ टेंशन कैलकुलेट करने के लिए थोड़ा सा सेंटर ऑफ मास की तरफ जाएंगे, वो अप्रोच यूज करेंगे कि यहाँ से जब हमें किसी एक्स डिस्टेंस पर टेंशन कैलकुलेट करनी है ना, तो हम जो बाकी पार्ट है ये वाला, इस पे कंसंट्रेट करेंगे। इस पर एक्सटर्नल फोर्स हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लग रहा है, वो टेंशन टी जो यहाँ पर है, और इस पार्ट का centre of mass circular motion perform कर रहा है।
अब ये वाली जो लेंथ है वो x है, तो ये लेंथ कितनी हो जाएगी, L minus x, उसका हाफ ये बचेगा L minus x by two, और सेंटर से इसका डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो x plus L minus x by two, जो इसका रेडियस हो जाएगा रोटेशन का, सेंटर ऑफ मास का, वो हो जाएगा L plus x by two. Clear. Tension जो है वो हमें पता है कि सेंट्रीपिटल फोर्स की तरह एक्ट कर रही है, तो वो किसके इक्वल आ जाएगी, टोटल इस, इस पार्ट का mass into omega square R. तो टोटल मास m जो है वो अगर L length पर डिस्ट्रीब्यूटेड है तो इस L minus x का जो मास आ जाएगा वो इतना इंटू ओमेगा स्क्वायर और इंटू इसका रेडियस जो कि L plus x by two के इक्वल हो जाएगा। तो फाइनली हम लिख सकते हैं कि tension is m omega square by two L, और देखना ये हो जाएगा L square minus x square. तो टेंशन और x का जो वेरिएशन है बेटू, ये एक पैराबोलिक रिलेशन आना चाहिए जिसमें एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट नेगेटिव है और वाई इंटरसेप्ट जो आएगा वो x इक्वल टू जीरो पर पॉजिटिव आना चाहिए। तो देखें जो ग्राफ्स दिए हुए थे वो क्या-क्या हैं। आ, ये वाला थर्ड पैराबोलिक ग्राफ है, वाई इंटरसेप्ट पॉजिटिव है और फेसिंग डाउनवर्ड आ जाएगा। क्लियर। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है इसमें दिया हुआ है कि the radius of gyration of uniform rod of length L about an axis passing through a point L by 4 away from the center perpendicular to it. तो बेटू एक रॉड है L length की, सेंटर ये रहा, सेंटर से L by four distance दूर इस एक्सिस के अबाउट ये रोटेट कर रही है, तो इसके अबाउट इसका रेडियस ऑफ गायरेशन चाहिए। तो पहले ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट कर लें, वो एम के स्क्वायर के इक्वल पुट कर देंगे तो रेडियस ऑफ गायरेशन के जो है वो पता चलेगा हमें। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आप पैरेलल एक्सिस थ्योरम से पता चलेगा, M L square by twelve तो सेंटर के अबाउट प्लस एम इंटू इसके डिस्टेंस का स्क्वायर, ठीक है। तो यहां से हमें ये पता चलेगा कि, अ, फोर और three seven by forty eight M L square इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा। और इसको हम किसके इक्वल पुट कर लें, एम के स्क्वायर के, तो एम से एम जाएगा और के की जो वैल्यू बचेगी वो कितनी आ जाएगी, square root of seven by forty eight into L. तो फोर्थ ऑप्शन इसका क्वेश्चन नंबर थर्टी का इसमें करेक्ट मैच करेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में दिया हुआ है कि mass per unit area of a circular disc of radius A Depends on distance from its center as A plus BR, the moment of inertia of disk about its axis and perpendicular to the plane and passing through its center. तो बेटा जी सेम फिर वही क्वेश्चन आ चुका है, तो ऐसे पहले दो तीन बार हम क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, तो सेम क्वेश्चन क्या है कि बार बार रिपीट हो रहा है। तो देखिए इसको भी हम सॉल्व कर लेते हैं। इसमें हमें मास डेंसिटी दे रखी है और इसी की टर्म्स में बातचीत कर रहे हैं। तो क्या जनरल अप्रोच रहेगी कि ये जो डिस्क है इसमें हम आर डिस्टेंस पर डी आर थिकनेस का एक एलिमेंट मान लेते हैं, ठीक है जी। तो उसका जो मास आ जाएगा वो हमारे पास आ जाएगा सिग्मा इंटू एरिया, और उसका एरिया है two pi r d r के इक्वल। तो ये हो गया हमारे पास two pi A plus B R into R d R. हमें इस एलिमेंट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी पता चल जाएगा। तो इस एलिमेंट की बात करें तो ये रिंग है, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा डी एम आर स्क्वायर। तो आर स्क्वायर से इसको मल्टीप्लाई करो तो ये आ जाएगा two pi A plus B R R into d R और स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा कुछ इतना। अब अगर हमें टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए तो इसको इंटीग्रेट कर देते हैं जीरो से लेकर ए तक, तो ये आ जाएगा हमारे पास इंटीग्रेशन ऑफ टू पाई तो कांस्टेंट है बाहर ले जाओ, A R cube plus B R raise to power four d R का इंटीग्रेशन चाहिए, जीरो से लेकर ए तक हमें इसको इंटीग्रेट करना है, ठीक है जी। तो ये हो जाएगा two pi A R raise to power four by four और plus B R raise to power five by five. इसमें से भी ए की पावर फोर अगर हम कॉमन लेते हैं तो ये हमारे पास बचेगा A by four plus B into A by five. Clear? एक बार ऑप्शंस देखना जरा इसमें कौन से मैच कर रहे हैं। Two pi A square A by four plus A B by five, तो सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट मैच हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें question number thirty two, a uniform rod of mass four M and length L is pivoted about its center. ठीक है, तो इसका मास फोर एम दे रखा है, एक पार्टिकल है मास का जो we velocity से आ रहा है 45 डिग्री के एंगल पर with the rod's long axis collides with one of the ends and sticks to it. Angular speed of the rod mass system just after the collision. तो बेटा जी कुछ सेटअप इसका देखें तो वो ऐसा है कि एक रॉड जिसको सेंटर पर हिंज किया हुआ है। इस रॉड का मास है फोर एम और इसकी जो लेंथ है वो है एल। अब एक पार्टिकल है हमारे पास जो यहाँ 45 डिग्री के एंगल पर आके हिट करता है, रॉड की लॉन्ग एक्सिस के साथ 45 डिग्री पर आके हिट करता है एम मास का पार्टिकल we speed के साथ। हिट करने के बाद क्या हो जाएगा, यहाँ इसके साथ स्टिक कर जाएगा और स्टिक कर जाएगा तो ये जो पूरा सिस्टम है ये एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट करेगा। बेटू जब ये पार्टिकल यहाँ आके हिट करता है तो इस रॉड पर एक फोर्स एग्जर्ट करता है वो, जैसे यहाँ आके हिट करेगा तो रॉड पर एक फोर्स एग्जर्ट करेगा, रॉड इस पर एक फोर्स एग्जर्ट करेगी, कुछ फ्रिक्शन भी आएगा, बातचीत जो भी है करनी पड़ेगी हमें। इस पॉइंट के अबाउट थोड़ा कंसंट्रेट करो। क्या हम इस सिस्टम का लीनियर मोमेंटम कंजर्व कर सकते हैं? नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ हिंज ने एक एक्सटर्नल नॉर्मल रिएक्शन लगा देना है। बट इस हिंज के अबाउट अगर देखेंगे तो एक्सटर्नल किसी भी फोर्स का टॉर्क नहीं है, तो इस हिंज के अबाउट इस पूरे सिस्टम का एंगुलर मोमेंटम हम कंजर्व कर सकते हैं। तो इनिशियल जो एंगुलर मोमेंटम है वो फाइनल एंगुलर मोमेंटम के इक्वल होने वाला है, किसके अबाउट? इस हिंज के अबाउट। ठीक है, तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम देखो कैसे लिखेंगे, रॉड तो रेस्ट पर है तो उसका तो जीरो हो जाएगा, इस पार्टिकल का एंगुलर मोमेंटम लिखना है जब ये जस्ट यहां पहुंचता है, तो हम इसके लीनियर मोमेंटम के दो कंपोनेंट कर लेते हैं कि ये वाला और एक ये वाला। तो लीनियर मोमेंटम का कंपोनेंट इधर आ जाएगा एम वी कॉस 45, इस कंपोनेंट के कारण तो उसको जीरो ही होना है। तो लीनियर मोमेंटम इतना है इंटू इसकी लेंथ और मल्टीप्लाई कर देंगे तो आर क्रॉस पी से हमें एंगुलर मोमेंटम पता चलेगा। तो जो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम है वो है M V into one by root two into L by two. ठीक है जी, तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम हमारे पास आ जाएगा M V L over two root two, और ये किसके इक्वल हो जाएगा, फाइनल एंगुलर मोमेंटम। जब फाइनल एंगुलर मोमेंटम है तो वो रॉड प्लस इस पार्टिकल का सिस्टम है जो एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट करेगा, तो ये होना चाहिए आई ओमेगा। ठीक है, तो आई कितना आ जाएगा, एक तो रॉड प्लस ये पार्टिकल एल बाई टू डिस्टेंस पर है तो एम एल बाई टू का होल स्क्वायर। हाँ जी, कितना आ जाएगा ये, तो इसको थ्री से कर दें तो ये आ जाएगा seven M L square by twelve और इंटू ओमेगा। बस दोनों को इक्वल कर देना है, कितना आ जाएगा ये seven by twelve M L square omega. तो क्या कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, एक एम कैंसिल आउट हो गया, एक एल कैंसिल आउट हो गया, यहां से बचेगा V by two root two seven by twelve L omega. हाँ जी, तो यहां से ओमेगा बचेगा six V by seven root two L के इक्वल। क्लियर? तो एक बार ऑप्शंस देखते हैं, कोई मैच कर रहा हो तो।
हाँ जी, तो इसमें इसको हम देखो ऐसा भी लिख सकते हैं, रूट टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दें तो ये आ जाएगा इतना, तो यही आंसर इसमें मैच कर जाएगा फोर्थ। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा जी, a particle of mass m is fixed to one end of a light spring having force constant k and natural length L. The other end is fixed. A system, the system is given an angular speed omega about the fixed end of the spring such that it rotates in a circle in gravity free space, then stretch in the spring. तो देखो इसमें ऐसा दिया हुआ है कि एक स्प्रिंग है हमारे पास जिसकी नेचुरल लेंथ जो है वो L है। अब m मास का पार्टिकल इसके साथ अटैच कर दिया, ग्रेविटी फ्री स्पेस है तो ये ऐसे ही पड़ा रहेगा। अब हुआ ये कि सिस्टम को रोटेट करना शुरू कर दिया, इस एक्सिस के अबाउट सिस्टम को रोटेट करना शुरू करेंगे तो ये देखा गया कि ये एक्सपेंड हो रहा है। ऑब्वियसली होना भी चाहिए क्योंकि अगर ये मास रोटेट कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है सर्कुलर पाथ पर, तो उसके सर्कुलर मोशन के लिए कोई ना कोई सेंट्रीपेटल फोर्स भी चाहिए। वो तभी आएगा जब स्प्रिंग में एक्सपेंशन होगा, ताकि स्प्रिंग फोर्स जो है वो उसको सेंट्रीपेटल फोर्स की तरह एक्ट कर सके। तो जो स्प्रिंग फोर्स आ जाएगा वो आएगा के एक्स, और किसके इक्वल होना चाहिए, एम ओमेगा स्क्वायर इंटू उसका radius. Radius of the path कितना हो जाएगा बेटे, जब इस पॉइंट से इसका डिस्टेंस देखेंगे तो वो आ जाएगा एल प्लस एक्स के इक्वल। हाँ जी, तो एक्स वाले टर्म्स को अलग कर दिया तो यहां से आएगा के और एक एम ओमेगा स्क्वायर और आ जाएगा इसके साथ into x, this is equal to m omega square L. Clear? तो यहां से हमें एक्सपेंशन पता चल जाएगा, इस स्प्रिंग में आ जाएगा ये m omega square L over K minus M omega square. ठीक है जी, तो ये इसका एक्सपेंशन रहेगा। तो जो आंसर आ जाएगा इसमें वो आ जाएगा हमारे पास क्वेश्चन नंबर 33 का फर्स्ट आंसर मैच करेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 में दिया हुआ है कि एक यूनिफॉर्म स्फीयर है, मास इसका हाफ के जी है, rolls without slipping on a plane horizontal surface with its centre moving at speed of 5 centimetre per second, its kinetic energy. तो ये भी बेसिक क्वेश्चन है बेटू। अगर कोई भी ऑब्जेक्ट प्योर रोलिंग कर रही है, सेंटर we speed से जा रहा है, एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है, तो इसकी जो काइनेटिक एनर्जी होती है इसमें दो पार्ट रहेंगे, एक तो translational kinetic energy plus rotational kinetic energy. और रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी होती है half I omega square, I moment of inertia about centre of mass हो जाएगा। और ओमेगा जो है इसको हम क्या लिखेंगे, we by are. तो फाइनली हम लिख सकते हैं कि जो इसकी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी वो होती है half V square M plus I by R square. या ठीक है, अगर ऐसा भी लिखना चाहें तो हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि this is half M V square one plus I by M R square. वो जैसा भी अपने को ठीक लगे हम वैसा लिख सकते हैं। तो यहाँ जो डाटा गिवन है उसके अकॉर्डिंग कैलकुलेशन में चले जाते हैं। काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी हाफ एम वी, 5 सेंटीमीटर है पुत्र, into one plus I by M R square. Uniform sphere है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा two by five M R square, M R square cancel out होके ये बचेगा हमारे पास इतना। हाँ जी, तो कितना हो गया ये one by four twenty five ten raise to power minus four, और ये आ जाएगा कितना सेवन बाय फाइव के इक्वल। तो seven twenty five twenty ten raise to power minus four. हाँ जी बेटा जी, तो अब इसको हमें सॉल्व करना है, तो एक तो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगी, ठीक है, और फाइनली जो आंसर बचेगा वो कैलकुलेट कर लेते हैं। या चलो एक बार इसको ऐसे देख लो, ये आएगा सेवन इंटू ट्वेंटी फाइव, तो वन सेवेंटी फाइव तो वो आ जाना है, और divide by twenty into ten raise to power minus four joule, तो seventeen point five by two तो एट पॉइंट सेवन फाइव और ten raise to power minus four ये रहा। इसका सेकंड आंसर जो है वो मैच करेगा। क्लियर? चलिए जी next question. Question number 35 में दिया हुआ है कि three solid spheres each of mass m and diameter d are stuck together such that the lines connecting the centers form an equilateral triangle. तो ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बन रहा है इनके सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली लाइन, और इसकी जो लेंथ है वो d है, ठीक है, और उसका डायमीटर भी d है, तो अगर रेडियस के साथ रिलेट करते हैं तो ये टू आर के इक्वल हो जाएगा, right. The ratio of I O by I A, moment of inertia I naught जो है ये सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है about an axis passing through the centroid and about the centre of any sphere. तो जो सेंट्रॉइड से पास होने वाली एक्सिस है बेटा जी, इसके अबाउट तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है आई ओ, और एक स्फीयर के सेंटर से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया है आई ए, और हमें इसका रेशो चाहिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसके बारे में। हमें एक स्फीयर के बारे में पता है कि जो एक स्फीयर होगा इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा, two by five M R square. अब हम उसका यूज करते हुए सबसे पहले तो सेंट्रॉइड के about moment of inertia calculate करते हैं। पैरेलल एक्सिस थ्योरम का यूज करेंगे। देखो स्फीयर का सेंटर यहाँ, सेंट्रॉइड यहाँ, ट्रायंगल की साइड टू आर है तो ये वाली जो <clears throat> डिस्टेंस हो जाएगी हाफ ऑफ द साइड यानी कि आर के इक्वल हो जाएगी। ये एंगल 30 डिग्री है और मान लेते हैं कि वर्टेक्स से सेंटर तक का जो डिस्टेंस है वो डी है, तो क्लियरली यहाँ से पता चल रहा है कि डी कॉस 30 की जो वैल्यू हो जाएगी वो आर के इक्वल है, राइट। तो यहाँ से पता चलेगा डी जो आ जाएगा वो टू आर बाय थ्री हो जाना है। अब हमें एक स्फीयर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेंटर के अबाउट लिखना है, तो हम उसको लिखेंगे I C M plus M D square से, इतना ही होगा। तो देखो ये आ जाएगा two by five M R square plus four by three M R square. हाँ जी, तो ये आ जाएगा सिक्स और twenty twenty six by fifteen M R square. बेटू ये तो है एक स्फीयर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस सेंटर के अबाउट, ऐसे तीन हैं। तो सिमेट्री से हमें पता चलेगा कि जो आई ओ है इस सेंट्रोइड के अबाउट पूरे सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया वो हो जाएगा थ्री टाइम्स दिस, तो three times twenty six by fifteen ये आ जाएगा twenty six by five M R square. बात समझ में आ गई? इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये रिलेशन आएगा। अब हमें चाहिए इस सेंटर के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूरे सिस्टम का। तो देखो बेटू उसको कैसे कैलकुलेट करें, तो जो आई ए आएगा वो कितना आ जाएगा, एक तो इसके सेंटर से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना है two by five M R square, ये तो हो गया एक स्फीयर का। अब जो दूसरा स्फीयर है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिख रहे हैं, ये वाला जो स्फीयर है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए हमें इस एक्सिस के अबाउट, तो फिर से पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगानी पड़ेगी। उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा two by five M R square तो खुद के सेंटर के about plus M D square, तो ये आ जाएगा एम इंटू टू आर का स्क्वायर। और तीसरा वाला स्फीयर भी बेटा जी उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी इसके अबाउट इतना ही होगा, तो मैं इसको टू से मल्टीप्लाई कर लेता हूं, तो ये देखना कितना आ जाएगा हमारे पास two by five M R square तो ये है, प्लस ये देखो कितना हो गया फोर एम आर स्क्वायर, तो ट्वेंटी टू बाई फाइव और into two forty four by five M R square ये आ जाना है। तो आई ए की वैल्यू हो जाएगी forty six by five M R square. तो हाँ जी आई ओ बाई आई ए पुत्र यहाँ से रेशो कितना आ जाएगा, ये आई ओ बाई आई ए का जो रेशो आ जाएगा ये आ रहा है twenty six by forty six which is thirteen by twenty three. ठीक है, तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। हाँ जी, तो देखो थर्टीन बाय ट्वेंटी थ्री यानी कि थर्ड ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट मैच कर जाएगा। क्लियर? चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, as shown in the figure, a bob of mass m is tied by a massless string whose other end position is wound on a flywheel. एक डिस्क पर इसको वाउंड किया हुआ, इसका <clears throat> मास m और रेडियस r दिया हुआ है। When released from rest, the bob starts falling vertically, ठीक है। When it has covered a distance of h, the angular speed of the wheel will be. अब बेटू हुआ ये कि ये जो एक बॉब है जिसका मास m दे रखा है हमें, इसको हमने एक डिस्क के साथ कुछ ऐसे अटैच कर दिया। डिस्क खुद के सेंटर के अबाउट रोटेट कर सकती है, इसके ऊपर रस्सी लपेट रखी हमने और इसको यहाँ से रिलीज किया। अब जैसे ही रिलीज करेंगे तो होगा क्या, रिलीज करेंगे तो ये बॉल नीचे की तरफ जाएगी, नीचे जाएगी तो इसके पास कुछ ना कुछ स्पीड भी आएगी, ठीक है। अब देखो जब ये बॉल नीचे की तरफ जा रही है तो यहाँ से जो स्ट्रिंग है ये अनवाइंड होगी, स्ट्रिंग अनवाइंड होगी तो फिर ये जो डिस्क है ये भी रोटेट करेगी। और इंपॉर्टेंट बात कि ये जो स्ट्रिंग है ये डिस्क के ऊपर स्लिप नहीं कर रही, इसलिए स्ट्रिंग की जो स्पीड यहाँ पर है वही स्पीड यहाँ पर भी होगी। और दूसरा ये जो रिम है इसके इस पॉइंट की स्पीड हमें पता है किसके इक्वल हो जाएगी, आर ओमेगा के इक्वल। तो हमें एक रिलेशन ये भी पता चल रहा है कि v equals to R omega हो जाएगा, ठीक है। अब देखो जब ये सिस्टम हम बात कर रहे हैं यहाँ से इसको रिलीज किया तो ये बॉब नीचे की तरफ जा रही है तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी का लॉस हुआ। पोटेंशियल एनर्जी का लॉस कितना हुआ बेटा जी, एम जी एच के इक्वल। वो लॉस कहाँ चला गया, वो लॉस जाएगा सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी का गेन। अब सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी देखें तो एक तो देखो मास दोनों का सेम है ना, हाँ, तो सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी की बात करेंगे तो एक तो इस पार्टिकल की बात करें तो ये नीचे की तरफ गया, नीचे जाएगा तो इसकी काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी हाफ एम वी स्क्वायर। साथ के साथ ये जो डिस्क है ये रोटेट कर रही है और प्योर रोटेशन है तो इसका जो काइनेटिक एनर्जी है उसको लिखेंगे हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। तो डिस्क है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया तो आ जाएगा M R square by two और ओमेगा है we by are, तो V square by R square, ठीक है। तो यहां से हम बता सकते हैं कि जो पोटेंशियल एनर्जी का लॉस आ जाएगा वो आएगा half M V square plus one by four M V square which is three by four M V square. तो वी स्क्वायर बेटू कितना आ जाएगा, वी स्क्वायर है four by three into G H के इक्वल। तो यहां से हमें स्पीड v पता चल जाएगी। और पूछा गया है हमसे क्वेश्चन में कि you have to calculate angular speed of the disc. तो एंगुलर स्पीड देखो, अगर हमें स्पीड पता है कितनी, under root of four by three G H, तो हम एंगुलर स्पीड जो ओमेगा है वो कितनी बता देंगे, we by are. तो इसको लिखेंगे one by R Four by three G H. एक बार ऑप्शंस देख लेते हैं, फिर उसके अकॉर्डिंग इसको डील कर लेंगे। हाँ जी, फर्स्ट ऑप्शन इसका जो है वो करेक्ट मैच हो जाएगा। ठीक है, तो जो अपने पास एंगुलर वेलोसिटी आ जाएगी one by R square root of four by three G H के इक्वल ये आ जाना है। ठीक, चलिए बेटा जी नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37 में दिया हुआ है कि consider a uniform cubical box of side A on a rough floor that is to be moved by applying a minimum possible force. तो इसको मूव करवाने के लिए मिनिमम पॉसिबल फोर्स की बात कर रहा है। साइड व्यू देखते हैं थोड़ा सा इसका कि ये एक क्यूब है, इसको ऐसे रफ सरफेस पर रखा हुआ है। तो अगर इसको मूव करवाना है तो मूव करवाने के लिए हमें कितना फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, कुछ इतना फोर्स ताकि वो इस फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू को ओवरकम कर सके। ठीक है, अब हमें ये पता है कि फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी म्यू इंटू एम जी के इक्वल। ठीक है ना, तो हमें ये जो फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा उसकी कम से कम वैल्यू कितनी आ जाएगी, वो वैल्यू आ जाएगी म्यू एम जी के equal. Direct mu M G बोल रहा हूं क्योंकि एम जी वर्टिकली डाउन लगेगा और नॉर्मल रिएक्शन जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। चलिए आगे देखते हैं इसमें। This force is applied at a point B above the centre. तो ये जो फोर्स है ये बी डिस्टेंस ऊपर अप्लाई किया हुआ है, सेंटर से बी डिस्टेंस ऊपर है ये, ठीक है ना। If the coefficient of friction is 0.4, the maximum possible value of 100 times B by A for the box not to topple before moving. अब मूव करने से पहले इसने टॉपल नहीं होना है, तो उसकी कंडीशन की बात कर रहे हैं, तो उसको चेक कर लेते हैं हम। देखिए जरा, देखो ये स्क्वायर बॉक्स हमें दे रखा है, हमने इस पर एक फोर्स अप्लाई किया यहां कहीं सेंटर से बी डिस्टेंस ऊपर। इस वजह से क्या होगा, जैसे ही आगे स्लाइड होना शुरू करेगा तो इस पर एक फ्रिक्शन आ जाएगा पीछे की तरफ, और इतना फोर्स अप्लाई किया हुआ है कि फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू के ये इक्वल हो रहा है, that is mu M G. तो इस फोर्स की वैल्यू जो है वो म्यू एम जी के इक्वल है। ठीक, अब जैसे ही हम ये फोर्स अप्लाई करेंगे तो एम जी तो सेंटर पर लगेगा ही, कोई दिक्कत नहीं है। इस फोर्स की वजह से इसका टॉर्क इसको ऐसे रोटेट करवाने की कोशिश करेगा, तो जब टॉर्क से रोटेट होगा तो नॉर्मल रिएक्शन जो है बेटे वो इधर शिफ्ट होना शुरू हो जाता है टुवर्ड्स राइट। जस्ट टॉपल करने की कंडीशन वो आ जाएगी जब ये नॉर्मल रिएक्शन जो है वो इस एज पर एक्ट करना शुरू कर देगा।
ठीक है, तो इंस्टेंटेनियस हम इस एक्सिस के अबाउट बोल सकते हैं कि इसका रोटेशन आएगा जस्ट टॉपलिंग की कंडीशन में। तो जस्ट टॉपल होने की कंडीशन में इस फोर्स का जो टॉर्क है वो तो क्लॉकवाइज है, mg का टॉर्क एंटी क्लॉकवाइज है, नॉर्मल और फ्रिक्शन का इस एक्सिस के अबाउट टॉर्क जीरो हो जाएगा। तो हम बस इस टॉर्क को बैलेंस करेंगे, जो फोर्स का टॉर्क है इस एक्सिस से डिस्टेंस देखना बेटे कितना होगा, ये डिस्टेंस है ए बाई टू और सेंटर से बी डिस्टेंस ऊपर है, तो हम इसको लिखेंगे F into A by two plus B must be equal to जो mg का टॉर्क अपोजिट डायरेक्शन में है। तो mg का टॉर्क कितना आ जाएगा अपोजिट में, mg का टॉर्क आ जाएगा mg into A by two के इक्वल। फ्रिक्शन कितना, सॉरी ये जो फोर्स है ये कितना है, म्यू एम जी, म्यू की वैल्यू हमें दी हुई है 0.4, तो वो वैल्यू पुट कर देते हैं four by ten A by two plus B equals to A by two. बेटा एम जी मैंने यहां से कैंसिल आउट कर दिया है, ठीक है, ये टू बाई फाइव बचेगा, तो हम इसको लिख सकते हैं four into A by two plus B equals to five A. Clear है कैलकुलेशन? तो यहां से आएगा two A plus four B equals to five A, या फिर फोर बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री ए के इक्वल। अब हमसे b बाई ए की बात कर रहा है, तो b बाई ए कितना आ जाएगा, थ्री बाई फोर। क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि maximum possible value of hundred times B by A, तो 100 टाइम्स b बाई ए की जो बात करेंगे तो वो आ जाएगा बेटा जी 75 के इक्वल, और यही इस क्वेश्चन का आंसर भी रहेगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये 2019 और 20 में पूछे गए क्वेश्चंस का लास्ट क्वेश्चन है जो हम डिस्कस करने वाले हैं। इसमें पूछा गया है कि one end of a straight uniform 1 metre long bar is pivoted on the table, it is released from rest when it makes an angle 30 degree from the horizontal. तो यहां से इसको रिलीज किया है। Its angular speed when it hits the table is given by root n radian per second. Find the value of n. तो बेटा इस रॉड को यहां से रिलीज किया है 30 डिग्री के एंगल से, और आपसे पूछा गया कि जब ये जस्ट यहां पहुंचेगी तो इसकी एंगुलर वेलोसिटी कितनी है, ठीक है ना। तो वो कैलकुलेट कर लेते हैं हम। देखो ऐसा कुछ है कि ये रॉड दी हुई है हमें और इनिशियली ये यहां से 30 डिग्री का एंगल बना रही है, सेंटर ऑफ मास यहाँ होगा इसका, जैसे ये रॉड यहाँ से रिलीज करेंगे तो नीचे गिरना शुरू होगी, सेंटर ऑफ मास भी नीचे आ रहा है। हमें ये पता है कि एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट के लिए पोटेंशियल एनर्जी की बात करनी है तो हम सेंटर ऑफ मास का मोशन देखेंगे। यहाँ एक्चुअली क्या हो रहा है कि इस एक्सिस के अबाउट जब रोटेशन हो रहा है तो पोटेंशियल एनर्जी का लॉस जो है वो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी में जा रहा है। पोटेंशियल एनर्जी का लॉस देखो कैसे लिखेंगे, सेंटर ऑफ मास का डिस्टेंस ये एल बाई टू है तो वर्टिकल डिस्टेंस कितना हो जाएगा L by two sine thirty. तो पोटेंशियल एनर्जी का जो लॉस आएगा वो आएगा M G L by two का साइन थर्टी वाला कंपोनेंट, और ये कहाँ चला जाएगा, उसकी रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी जो कि हाफ आई ओमेगा स्क्वायर है। आई कितना है पुत्र, M L square by three and into omega square. बात समझ में आई आपको? तो देखो अब क्या कुछ कैंसिल आउट हो रहा है कि एम और एल जाएगा, एक टू जाएगा, तो ये आ जाएगा G into half equals to, हाँ जी, L by three into omega square. अब डाटा क्या क्या गिवन है, हमें ये दिया हुआ है कि ये जो रॉड है ये वन मीटर लेंथ की है, और जी को अगर हम टेन लेके बात करें तो ये आ जाएगा five equals to one by three omega square, या फिर ओमेगा स्क्वायर की जो वैल्यू आ जाएगी बेटे वो कितनी आ जाएगी, फिफ्टीन। It means omega जो आ जाएगा वो square root of fifteen radian per second ही आएगा। और उसने ये बोला हुआ है कि ये root N radian per second है, तो इसके अकॉर्डिंग जो एन आ रहा है हमारे पास, एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फिफ्टीन आ जाएगी, और ये इस क्वेश्चन का आंसर भी होगा। ठीक है, तो बात समझ में आ गई। तो इतने ही क्वेश्चन 2019 और 20 में पूछे गए थे। I hope कि जितने भी क्वेश्चंस हम डिस्कस हमने किए हैं वो आपको क्लियर हो गए होंगे। ठीक है जी, thank you very much.